मुझूद सारे छातर साचियों को मेरा इनकलाबी सलाव जग साथी साथी ने बताया कि जाती उन्मूलन के पूरे फिस्टोरिकल प्रोजेक्ट पर एक चर्चा करने और साथी इस कॉंटेक्स्ट में अम्बेटकर की पूरी विरासत को उनकी पॉलिटिकल लिगैसी को समझने और उसके साथ मतलब कहाज़ा कि एक क्रिटिकल रिलेशन बनाने का इससे जादा मुफीद वक्त और कोई नहीं हो सकता था हाल में ही रोहित वेमुला की मौत में एक बार फिर उन सवालों को ज्यादा गंभीरता के साथ रेखांकित करके अंडलाइन करके हमारे सामने उपस्थित किया है जो किसी भी रूप में नए सवाल नहीं है लंबे समय से वो हमारे सामने मौजूद रहे हैं और उनको खास तोर पे अगर देखा जाए कि मलब मैं कंटेंप्री सेनारियों से अपनी बात शुरू करना चाहूँगा इस कंटेंप्री सेनारियों में जो पहली चीज मतलब मुझे लगता है देखने जो रोहित के मौट से भी सामने उभर कर आई है वो ये है कि पिछले करीबन धाई दशक से जब नई आर्थिक नीतियों की शुरूआत हुई है तब से हम एंटी दलिट एक्रोसिटी में और साथी कैंपस के भीतर कास्ट जिस तरीके से मौजूद है जो इन्विजिबल है लेकिन इट कैंब इसके अवरिवेर इन एवरी सिंग वो दोनों ही चीज़ें बहुत ज़्यादा उभर कर पहले के मुकाबले सामने आई अगर हम बात करें कि हैदराबाद सेंटर यूनिवर्सिटी में ही पिछले एक डेकेड में नौ दलित स्कॉलर्स स्यूसाइट कर चुके हैं जैसा साथी बेवी ने बताया कि पिछले करीबन दस साल हुए दोहजार साथ से अभी एगर आठ नौ साल जोड़ ले तो इसमें 18 दलित स्कॉलर्स में साथ दौर के सबसे जो एडवांस हायर एड़ुकेशन के इंस्टिटूशन है उनमें सुईसाइट किया है जिनमें IIT, IIM, Medical Colleges सबसे उपर हैं सबसे जादा सुईसाइट वहां पर हुए है इसके साथ ही जो एंटी दलित एट्रॉसिपीज हैं उनमें भी अगर हम नेशनल जो एसी कमिशन है उसकी रिपोर्ट को मानें तो 1990 से खाथ तरके लेट 1980 से इनमें एक अगदम स्पर्ट एक अचानक उचाल दिखाई देता है और खाथ तोर पे अगर इन आप एंटी दलित एट्रॉसिटीज के सारे इंसिडेंट्स को देख वर्किंग क्लास फैमिली से आते हैं या फिर अर्बन पूर के उससे आते हैं तो एक बात बहुत सास है कि इन एंटी दलित एट्रॉसिटीज के के से एक क्लास डाइमेंशन है जिसको तमाम लेफ्ट स्कॉलर्स भी रेकगनाईज कर रहे हैं और जो दलित स्कॉलर्स हैं वो एक रियाना, पंजाब, राजस्थान खास तोर पर और वेस्टन यूपी यहां पर जो एंटी दलित एट्रॉसिटीज हुई हैं मैकसिमम एग्रेरियन लेबरर्स जो हैं उनके सिलाव दिया अभी हाल में आपने सुना होगा कि ट्रैक्टर से कुचल के कुछ दलित वर्कर्स एक दलित वर्कर का हाथ जो है वो डाल के काट दिया गया या अभी फरिजाबाद में सुन पेड़ में जो दो दलित बच्चों को जला कर मार देने की घटना हुई इन सारी घटनाओं में अगर आप देखें तो आप आते हैं कि वर्किंग लास दलित अकसर निशाने पर रहें विक्टिम्स रहें और जो वर्किंग लास दलित के साथ जो अभी 25-30 साल में उसमें जो परपेट्रेटर्स हैं वायलेंस से वो आम तोर पे ब्राममण या ठाकुर जाती हैं इन में से ज्यादा तर जो अपवर्ड मोबाइल रिच पेजंट कास्स है जो मिडल कास्स है बेसिकली और अगर हिंदू रिच्वेलिस्टिक स्क्ट्टर में उनका लोकेशन देखा जाए तो शूद्र है जिसको मिला कर दलिट्स के साथ बहुजन समाज की कल्पना की गई थी मेटकर ने की थी अपने समय में बाद में अलग-अलग लोगों ने जलिट पॉलिटिक्स में इस बहुजन समाज का जो कंस्ट्रक्ट है उसका अपने तरीके से पॉलिटिकल यूज किया है लेकिन इस समय जो मैक्सिमम एंटी जलिट क्राइम्स हो रहे हैं और सिर्फ नॉर् और साउस में ये बहुत पहले हुआ है जब पहले शुद्र केंडम्स वहां अप्षित में आये थे क्योंकि कास्ट इसका चर्वी पुरे देश में टेंपोरियली और स्पेट्यली उसमें बहुत वेरियेशन जैसे आप गर आप नॉर्थ इस्ट इंडिया में जाएं बेंग इंपोर्ट किया गया जब शुद्र किंडम्स वहां पैदा हुए चोल चालुक के पाल वंच के दोरान वहां पर जब इस तरीके के शुद्र किंडम्स पैदा हुए तो वहां पर ब्रामबनों को इंपोर्ट किया गया कि वो एक रिशुलिस्टिक रेकागनिशन इस नए यह काम शिवा जी ने भी अपने टाइम में किया था जब छत्रपती की उपाजी हासिल करने के लिए उन्होंने ब्राह्म्ह एक बनारस के ब्राह्मण को एक तरीके से आयातित किया था इंपोर्ट किया था जिसने बहुत मान-मनवल के बाद पैर के अंगूटे से तिलक करना और शिवाजी छत्रपती शिवाजी बने तो यह बहुत सारे वेरियेशन्स है तो जो इस तरह की शुद्र जातिया साउस में थी या फिर जेस्टन कोस्टेल एरिया जो था भारत का वहां थी वहां पर तो बहुत पहले उनका एकनॉमिक पावर और पुलिटिकल पावर बढ़ जो है वहां पर ग्रीन रेवलूशन के साथ यह जो मध्य जातियों का उभार हुआ है जिसका पुलिटिकल एक्स्प्रेशन एक दौर में चरंद सिंग की राजनीती कर रही थी और आज के दौर में उसको अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग पुलिटिकल पॉर्मिशन कर रहे हैं वो समाजवादी पार्टी से लेकर जो है वो राष्ट्रिय जनता दल तक और जनता दल एक टाइन वो उस क्लास को रेप्रेजेंट कर रहे थे जो ही रिच्विलिस्टिक हाईरार्की में उनका स्टेटस शूदर का था लेकिन एकनामिक पावर बढ़ने के साथ एक कुलक जाती के तौर पे एक रिच फार्मर जाती के तौर पे उनके इस्टैबलिश हो जाने के बाद उनका रिच्विलिस्टिक स्टेटस जो भी हो वो डॉमिनिंट कास्ट के तौर पे इसके बाद इस पूरे फेनोमिनन पे काफी सोशोलोजिकल वर्क भी हुआ अगर आपको कुछ sociology के student होंगे तो आपको पता होगा Gloria रहे जा और इस तरह के कई sociologist ने इस पे काम किया है Gloria रहे जा ने एक centrality of dominant caste कितिया ही दिये कि caste structure fluid है और उस caste structure में जो caste economically upward मोबाइल हो जाते हैं वो ritualistically भी अपने आपको status को उपर कर लेता है इसको एक खास तोर पर एक खास context में M.N. श्री निवास में भी study किया था और sensitization का नाम दिया था तो मूल उस पे लोटते हुए थोगा था ये detour हो रहा है मूल उस पे लोटते हुए कि ये जो anti-dellist atrocities हैं चाहें वो campus में हो रही हो या खेतों में हो रही हो या कारखानों में हो रही हो इनका एक clear cut class dimension है लेकिन इसके साथ साथ ये भी है कि जब ये atrocities हो रही है तो इन atrocities के खिलाफ जनता को organize करने लोगों को organize करने और mobilize करने का काम भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि जो लोग इसको resist कर सकते हैं जो आप कह सकते हैं working class masses हैं वो खुद भी जातियों में बठे हुए हैं जिसको अंबेटकर ने कहा था कि जाती की समस्या का समाधान इसलिए ज्यादा complicated हो जाता है क्योंकि ये सिर्फ division of labor नहीं है बलकि ये division of laborers है एक graded inequality है एक श्रेणिबद hierarchy की वेवस्था है जिसमें जो oppressed caste हैं वो भी इसके उन्मूलन के लिए तयार नहीं होती हैं क्योंकि वो हमेशा ये देखती हैं कि उनके नीचे भी बहुत लोग मौजूद हैं और वो जो एक selective privilege उनके पास है उस selective privilege के साथ they cling to it कि नहीं अगर जाती वेवस्था जाएगी तो हमारा जो selective privilege status है वो भी जाएगा इस मामले में Ambedkar का ये observation बिल्कुल accurate था और इसको आज भी देखा जा पकता है कि आज देखिए कि किस तरीके से रोहित वेमुला की भी जो लड़ाई है और रोहित वेमुला के लिए justice की जो लड़ाई है उसके contradictions जो है वो किस तरीके से सामने आ रहा है अगर आप रोहित वेमुला की suicide और उसके लिए नयाएकी लड़ाई को identity के struggle पे reduce करेंगे तो किस तरीके से वो लड़ाई एक self-defeating लड़ाई बन जाएगी इसका एक example अभी हाल में सामने आया जब स्मृती एराणी ने ये कहा कि जिस लड़के के उपर case डालने की बात हो रही है एन सुशील कुमार जो ABVP का activist है वो खुद भी OBC है वो खुद other backward classes से आता है और सिर्फ इसको इस दलित उसका मुद्दा बनाया जाएगा रोहित वेमुला का suicide और रोहित वेमुला जब तक जिन्दा था तब तक उसकी लड़ाई सिर्फ एक identity की लड़ाई नहीं थी वो एक political struggle था वो उस पूरे political struggle का एक पार्ट था जो political struggle आज पूरे देश में right wing politics के अपसर्ज के साथ अलग अलग जगा अलग अलग तरीके से हो रहा है चाहें वो occupy UGC की लड़ाई हो या FTII के लोगों की लड़ाई हो या फिर वो लव जिहाद और इस तरह के तमाम बेहुरा किसम के जो right wing क्या बुलेंगे आप डिजाइन से उनको फोपने के खिलाफ जो resistance हो रहा है इस पूरे overall political resistance का एक पार्ट और रोहित वेमुला के लिए आज भी अगर हमें लड़ना है तो एक बात clear है कि आप इसको identities का struggle बनाएंगे तो यह अपने पाउं पर कुलहड़ी मारने के तमान होगा इसके दो dimension एक dimension यह है कि रोहित वेमुला को किसने मारा और क्यों मारा इसका जवाब यह है कि रोहित वेमुला इसको ने मोधी सरकार के पूरे fascist onslaught जो है हर किसम के democratic rights पे वेमिन्स राइट्स पे दलित राइट्स पे उसके खिलाफ वो लड़ रहे थे रोहित वेमुला और उसके साथी मुदफर नगर बाकी है कि screening से लेकर यह जो प्रचारित किया जा रहा है कि beef festival करके मुसल्मानों को उफसा रहे थे ऐसा कुछ नहीं था या फिर वो याकूब मेनन की फासी का विरोध करी नहीं रहे थे वो in general capital punishment का विरोध कर रहे थे और वो इस चीज का विरोध कर रहे थे कि बहुत ही flimsy grounds पे आपको पता हुगा याकूब मेनन पे जो charges थे precisely वो charges संध्यदत के उपर दिया लेकिन याकूब मेनन को वो social conscience so called जो सामाजिक अंतरात्मा है या अंतश्चेतना है जो भी उसको आपनाम दे लिए उसको सुष्ट करने के लिए उसको अपीज करने के लिए उसको प्लैकेट करने के लिए बली चढ़ाया जाता है जहां वो judicial process के थूँ हो जैसा कि अफजल गुरू के साथ और याकूब मेनन के साथ हुआ या फिर वो extra judicial process हो जो कि संगी गुंडों की brigade सरको पर करती है जब अफलाप को और इस तरह के तमाम अल्पंख्यत समुदाय के लोगों को बीफ खाने के नाम या फिर पिल्जाम पर उनको सड़क पर उनकी लिंचिंग की जाती है तो यह जो पूरी चीज चल रही है रोहित वेमुला की लडाई इसको खिला और रोहित वेमुला की इस लडाई को उसी तरीके से आगे बढ़ाया जाना चाहिए जैसे ही आप इसको सिर्फ गलिक आइडेंटिटी पर रिड्यूस करेंगे इस लडाई को वैसे ही यह लडाई ज्यों आप आल्रेडी गिवेन आप इसलिए आपको यहां से यह लडाई आप शुरू नहीं कर सकते तो एक तो पहला जो कंटेंपररी सिनारियों है वो यह है कि बढ़ती हुई एंटिडलिक अट्रोसिटी और वो किस चीज़ के साथ कंसाइड करती है वो कंसाइड करती है दो चीज़ों के साथ एक जो राइट विंग अपस्कर्ज हुआ है जिसकी शुरुआत हम मंदिर मूव्मेंट के देख चते है वो उसका पहला माइलस्टोन राम मंदिर मूव्मेंट उसका दूसरा माइलस्टोन था मंडल आयोग के खिलाफ जो ब्रहमेनिकल फोर्सेज ने ब्रहमेनिकल जो यह एपरेटस है उसने जिस तरीके से जनता के बीच में एक पोलराइडेशन किया उसका तीसरा स्टेज था 98 ने जब वाजपई की सरकार पहली बार 13 दिन फिर 13 महीने और फिर 5 साल के बनी उसका चौथा बड़ा माइलस्टोन आया गुजराप का जो जेनोसाइट था उस जेनोसाइट के ताद और उसका पाँचवा जो बड़ा माइलस्टोन है वो मोधी का सत्ता तक पहुंचना है और यह पाँच बड़े स्टेजेज ब्रॉडली अगर देख्या अगर पीशे अब मुण कर रेट्रिस्पेक्टिव में देखते हैं तो यह पाँच मेजर स्टेजेज जो राइट विंग हिंदू कम्यूनिल फाशिस्ट अब सर्ज हुआ है और हिंदू से मेरा मतलब यहां हिंदू रेलिजिन से नहीं है मैं यह जो हिंदू दू की फिलोसिपी है जिसका पैशिस्ट तरीके से जिसको पेश किया जारा है मैं उसकी बात कर रहा हूँ यह पाँच स्टेजेज में यह तरीके से आप कह सकते हैं अप्रोसेस और बिकमिंग ऑफ इंडियन पैशिजम इस प्रोसेस में इंडियन पैशिजम इस तर्ण फोथ यह अपने असली रूष में कल्मिनेट करके अब हमारे सामने आया है इन दोन पहली चीज ये है जिसके साथ ये एंटी दलिक एट्रोसिटीज का बढ़ना कंसाइड करता है जिसके साथ ओरलैप करता है और दूसरी बड़ी चीज है लेट नाइनटीन एटीज में नियो लिबरल पॉलिसी और ग्लोबलाइजेशन की शुरूआ था आम तोर पे लो प्रीकर्सर्स ऑफ नियो लिबरल पॉलिसी इन इंडिया वहीं से शुरूआत हो गई थी और उस समय से लेकर जो एक एकनॉमिक फंडामेंटलिजम, मार्केट फंडामेंटलिजम पैदा हुए यहां पर और पब्लिक चेकर कैपिटलिजम के सात्मा हुए उसके साथ साथ इस एकनॉमिक fundamentalism के बढ़ने के साथ एक political fundamentalism और उसके साथ एक social fundamentalism भी बढ़ा और ऐसा कोई पहली बार नहीं हुआ है दुनिया में हर जग़ा जहां पर economic fundamentalism बढ़ा है free market economy और state का intervention नहीं होना चाहिए हलाकि capitalist इसको जब हमेशा बोलता है कि state का intervention नहीं होना जब banks दिवालिया होते हैं और बड़े-बड़े corporate houses दिवालिया होते हैं तब वो हास पसारे state के पास आते हैं stimulus package देने के लिए इसलिए ये जो capitalist logic है इसने एक आप कह सकते हैं दृष्टी ब्रह्म भी पैदा किया है तमाम sociologist और political economist के बीच कि state अब विदर अवे कर रहा है नेशन state अब जा रहा है ये बहुँ बड़ा मित है नेशन state अभी भी उतना ही है पहले वो welfarist state के तौर पे एक हद तक लोगों के पक्ष में interventionist है जनता के पक्ष में interventionist है और आज वो naked तरिके से नंगे तरिके से वो corporate houses के पक्ष में interventionist हो चुका है और आज हिंदुस्तान में जो natural resources का loot और plunder चल रहा है उडिसा से लेकर नौर्थिस्ट महराष्ट तक विदर्ब तक सारी जगहों पर जिद आदिवासियों को कभी छेड़ने का सोचा नहीं गया था लेकिन अचानक पता लगा कि वो आदिवासी जो है वो बॉक्साइट और तमाम natural resources के खजाने के उपर वैठे हुए है तो अब उनको उजाडा जा रहा है और अगर वो अपने हकों के खिलास लड़ रहे है जल जंगल जमीन के तो उनको operation green hunt और तरह की इस तरह की oppressive दमनकारी state मुई में चला के उनको कुछला जा रहा है तो ये economic fundamentalism हमेशा एक political fundamentalism को और एक social fundamentalism को पैदा करता ही है और ये दुनिया में भी हमेशा बार-बार किया है इसने और हिंदुस्तान में भी बार-बार कर रहा है और इसके साथ जो चीज हो रही है आज के contemporary scenario में वो हो रहा है आप कह सकते हैं एक तरीके से अंबेटकर का एक sanitization हिंदु reformer के तौर पर जो RSS करने का कोशिश कर रहा है कि उनको अंबेटकर को एक जाती भंजक एक रूडी भंजक एक rationalist political philosopher के तौर पर political activist के तौर पर उनकी image को नश्ट करके उनको एक मामूली social religious reformer में तब्दील कर देना उसके तौर के उनको sanitize कर देना इसकी भी कोशिशे RSS लगतार कर रहा है उनको co-opt करने की अपनी तरीके ते और इस पूरे background में हमें ये लगता है कि annulation of caste का जो historical project है आज उस पे चर्चा पहले भी relevant सी लेकिन आज कहीं ज़्यादा relevant और pertinent बन चुकी है और ये हमें लगता है कि हमारे discussion का point of departure होना चाहिए इससे पहले कि embed कर के political thought और उनके political legacy के एक positive appraisal की तरफ हम आगे बढ़े critical appraisal की तरफ हम आगे बढ़ें उससे पहले ये जरूरी है कि हम embed कर के political thought और उनके political practice के अब तक जो criticism पेश किये गए है उन पर भी एक निगाह दोड़ा ले क्योंकि आज अगर हम यहाँ बैठकर embed कर के political thought और उनके political practice के criticism के और उसके साथ एक critical relation बनाने की बात कर रहे हैं तो ऐसा करने वाले obviously हम लोग पहले लोग नहीं है बहुत लोग पहले भी ये exercise पर चिक है फिर भी हम नए सिरे से ये करने की बात कर रहे हैं तो आप एकदम से इस पर novelty नहीं क्लेम कर सकते ये पहली बार हम करने जा रहे हैं और नहीं एसा हमारा कोई इरादा है कि हम इस पर कोई novelty क्लेम करें ये वैसी बात होगी जैसे आग का विश्कार हम दुबारा करें और फिर यूरेका यूरेका चीखे इसकी कोई जरूरत नहीं लेकिन ये जरूरी है कि हम अमबेटकर के अब तक जो criticism किये गए उन criticism के साथ भी इस critical relation बना है क्योंकि अमबेटकर के अब तक जो academic और political criticism किये गए है उनके साथ आप कह सकते हैं कि एक major problem जो हम लोग को लगता है वो ये है कि अमबेटकर के ज्यादा तर criticism उनके political practice के एक empirical study पे based है कि अमबेटकर ने 1916 में Columbia University में कास्ट के उपर जो paper पेश किया और उस समय से लेकर उनके मौत तक 1956 में जिसके लगभग महीने डेड़ महीने पहले उन्होंने conversion उनका हुआ था बुद्धिजम में यह जो 40 साल का academic और कोई भी career purely academic career नहीं होता है हर academic career का political aspect होता है चाहे एकडमिशियन इस बात को लेकर aware हो या नहीं हो लेकिन उनका जो academic और political career है उसका एक study अब तक जो critical उसके appraisals किये गए है उनका एक major lacuna यह है कि उनको इस चीज़ पर reduce किया जा सकता है कि वो अमबेटकर की inconsistency पर बहुत focus करते है जैसे उनका अफसर वो यह कहते है कि 1919 में अमबेटकर कह रहा है थे कि हमें separate electorate या फिर reserve seat दो लेकिन 1928 में Simon Commission के सामने उन्होंने कहा कि नहीं हमें separate electorate और reserve seat प्लस universal franchise for Dalits दो उसके बाद 1932 में वो कह रहा थे कि नहीं हमें separate electorate ही चाहिए उसके बाद 19 इस तरफ से बाहर कर दिया जाए या अगर यह भी बैटने चाहे तो बैटने दो बैटने दो कोई देख दो तो जॉक्त वर्ट वर्ट इस्पिशी बैट आउट जंगल विजूमन बीज तो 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 अम बेटकर के जादे तर क्रिटिसिजम की प्रॉब्लम यह है कि वो इस इनकंसिस्टेंसी पर खतम होते हैं अब यह क्रिटिसिजम एकेडमिक लोगों दोरा किये गया है बहुत साइद दामले ने किया है अपने टाइम में अलग अलग लोगों ने किया है एसी सर्दिसाई ने किया है रेवलुशनरी लेव्ट मॡोब्मेंट के तरफ से किया गया है yalगों ने यह जब तक वो रेवलुशनरी ठी 1991 तक और उसके बाद एमल मॡोमेंट की तरफ से भी नाक्सित, लेनिनिस्ट मूवमेंच जो नक्सल वारी रेवेलियन के बाद अस्तित में आया है만 यसको आज नक्सल मूवमेंट की तरफ से भी अमबेटकर का criticism किया गया है. नुउांसे में बहुतился है अगर आप बारी कियों में जाएंगे तो इन सारे criticisms में काही difference है लेकिन इनने एक जो common theme है वो यह है कि Ambedkar was not consistent in his political idea and in his political practice लेकिन problem यह है कि इस criticism का जवाब Ambedkar अपने life time में ही देना है Ambedkar ने उस समय कहा था और अपने teacher John Dewey को quote करते हुए कहा था कि consistency is a virtue of an ass, गधे की खातियत होती है consistency, किसी भी thinking being की खातियत consistency नहीं होती है यह गधे की खातियत होती है इसलिए जिस criticism का Ambedkar पहले ही जवाब दे चुके थे उसको अलग अलग तप्षियों से push'd करते हुए या facts से उसको justify करते हुए दुबारा present, represent और package और repackage करने की exercise सा कुशाइदा ले इसलिए हमें लगता है कि Ambedkar या फिर किसी भी political philosopher, political activist या किसी movement कि politics का analysis करने का जो पहला yardstick होना चाहिए वो यह होना चाहिए कि आप उसके philosophical origin तक जाए जो Ambedkar ने कहा था कि जड़ तक जाओ विवाद निपतेगा radical होने radical होने का मतलब यह है कि जड़ तक जाके किसी भी समस्किया का समाधान किया जाए और अगर जड़ तक जाना है Ambedkar के political thought का तो हमें Ambedkar के political philosophy के origins तक जाना पड़ेगा वहाँ तक जाए बगैर आप Ambedkar की political practice का अगर सिर्फ कोई empirical study करें और उसके आधार पर यह कहें कि Ambedkar की political practice thought inconsistent सा तो हम यह कह सकते हैं कि Ambedkar was so inconsistent that he was consistent His inconsistency is a consistent inconsistency उसमें आप अगर कोई pattern या वो trace करने की कोशिश करें तो यही उसका pattern है यह inconsistency ही उसका consistency है तो इस तरह उनके philosophical moon तक जाना हमें रबता है कि बहुत important है अब चुकि यहां पर left movement की भी चर्चा आई है इसलिए Ambedkar के political philosophy के origins तक जाने से पहले revolutionary left movement ने किस तरीके से caste और Ambedkar दोनों के सवाज से किस तरीके से deal किया इसको भी critically समझना बहुत जरूरी है revolutionary movement 1925 में communist movement एक तरीके से 1925 में start होता है formally हलाकि 1920 से ही यह process शुरू हो गई थी लेकिन वो party formation तक 1925 में पहुची जब communist party of India बनी यह communist party of India जब बनी उस बनने के दौर से लेकर 8 साल तक communist party बिना किसी revolution के program के भी हिंदुस्तान में काम कर रही थी और एक उसका major weakness था जो भगत सिंग ने भी point out किया था और बाद में अलग-अलग revolutionary thinkers ने point out किया कि उसका weakest point था उसका intellectual side और एक colonial formation में totally colonized country में जहां पर एक colonial education system established है जहां पर consent manufacture करने का जो पूरा colonial state apparatus है वो बहुत ही well entrenched है मजबूती के साथ जमा हुआ है वहां पर जो communist movement पैदा हुआ जो nationalist movement पैदा हुआ इवन जो anti-caste movement पैदा हुआ उसका original thinking के इन सब में ही कमें थी और revolutionary communist movement में भी यह कमें थी बजाए इसके की marxism की जो philosophy है marxism की philosophy के general approach और method को लेकर particular Indian situation को analyze करें critically ज्यादा तर Indian communist ने अपने देश में क्या करना है इसका program भी borrow किया बाहर के major influences British communist party थी इसका कारण यह भी था कि British communist party नहीं शुरू में workers को organize करने का एक तरीके से काम हिंदूस्तान में शुरू किया स्प्रैट और Bradley नाम के दो activist को Mumbai भेजा गया Bombay भेजा गया कि वह वहां trade union movement को organize करें तो Indian communist party का शुरू से ही एक dependence British communist party के तो clear cut था और एक दौर के बाद Chinese party का 30 से और ज्यादा तर communist party ने अपने देश की situation हिंदूस्तान की situation का कोई original creative study करने के बजाए अपने programs को वहां से borrow किया और यही कारण था कि आज साल तक बिना किसी program और बिना किसी central committee के अपने बिना किसी leading body के 1933 तक communist party काम करती रहे 1933 में एक leading body बनी लेकिन कोई program फिर भी नहीं program का कोई policy statement तक communist party नहीं अपनाया तो और वो program का policy statement अपनाया जब 1951 में तब तक CPI एक parliamentary left party बन चुकी थी तेलंगाना का peasant rebellion कुछला जा चुका था CPI एक तरीके से नहरू के सामने surrender कर चुकी थी डांगे का धड़ा और PC जोशी का और राजेश्वर राओ का जो समझोता परस धड़ा था वो CPI में हावी हो चुका था और उन्होंने एक तरीके से नहरू का Congress की पूच में कंगी करने की धूमिका जो है उस्विकार कर लिए और एक ऐते समय में उन्होंने revolution का एक program अपनाया revolution के एक program related statement को अपनाया 51 में लेकिन जब क्रांती करनी ही नहीं थी तो क्रांती का program आप अपना भी लेंगे तो उसको cold storage में रखेंगे इसके जादा तो आप क वो इंडियन situation के peculiarities का particularities का यहां के contradiction की specificity का उसकी विशिश्चिता का इसने कभी कोई creative अध्यायन किया ही और इंडियन situation को ही totality में समझ पाने में वो नाकाम रही है इसका ये कता ही मतलब नहीं है कि इंडियन communist movement ने कुछ किया नहीं empirically वो workers को organize कर रहे थे, trade unions को organize कर रहे थे, वो किसान सभा का experiment mid 1920s टे कर रहे थे और किसान सभा में उन्होंने दलित question को बहुत prominently उठाया था उन्होंने title हटाओ आंदोलन आंदर किसान सभा में चला था जिसका असर आज तक है क्योंकि कुछ इलाकों में आज तक वो title लगाने की परंपरा ही नहीं है यह communist movement की ही देन दियो आपर revolutionary communist movement ही लेकिन उनका caste का question हो या gender का सवाल हो या workers के बीच में जो caste segregation काम करता है उसको deal करने का सवाल हो इन सबसे वो empirically deal करते हैं और बहादुरी के साथ deal करते थे लड़ते थे ते लंगाना के rebellion में उन्होंने हजारों गाओं को तीन हजार गाओं क को मुक्त कराया हजारों मील का शेत्र जो है वहां पे उन्होंने डेढ़ साल तक people's government चलाई और वहां people's government में यह जादातर कौन लोग थे landless labor का और इस landless labor और जो काश्टकार किसान टेनेंट पेजेंट थे इसमें 98% जो है वो दलिक्स और शुद्र किसान जाती हैं जिन्हो यह एक्सपेरिमेंट Communist Party के नेत्रित में चलाया तो दो चीज़े हैं Communist Party ने empirically caste के question को उठाया 1926 में ATEP जो की उसमें अभी दिया है CPI की Trade Union थी All India Trade Union Congress उसमें Congress के लोग भी सक्रिये थे लेकिन mainly उसमें hegemonic power CPI थे उसमें 1926 में caste के खिलाफ एक resolution passed किया था much before textile mill में जो strike की controversy हम बेटकर के साथ हुई थी उसके काफी पहले उन्होंने caste के खिलाफ एक resolution passed किया था किसान सभा में resolution passed किया गया था caste के खिलाफ और उसके खिलाफ लगातार काम करते थे वहाँ पर trade union activists एक बहुत famous थे मराठे परके वो उच्ची जाती से आते थे महराष्ट में और वो दलित बस्ती में ही रहते थे वहीं जाते थे उन्हीं के साथ खाते थे वो सारे commensal prejudices की साथ बैटके खाना नहीं है untouchability इन सब को तोड़ के communist activist ने और काफी अच्छे घरों से आने वाले सवर्ण घरों से आने वाले communist activist ने यह जो टाबू था कास्ट का इसको तोड़ा और काम किया लेकिन यह सब कुछ empirical था empirically caste जहां सामने आ रहाई थी उससे वो लड़ रहा है जिसको आप कहते हैं एक तरीके से symptomatic reaction था symptom जो सामने आ रहा था उस symptom पे communist movement react कर रहा था radical तरीके से react कर रहा था revolutionary तरीके से react कर रहा था लेकिन फिर भी यह symptomatic reaction था theoretically और historically caste को समझने का जो काम था वो communist movement करने में अस्फल रहा ना सिर्फ उस समय नहीं कर पाया बाद तक नहीं कर पाया नक्सल movement के पैदा होने के बाद तक caste question को historically उसके movement में उसकी dynamism में उसको समझने का काम वो करने में communist movement it fell short and terribly so तो ये दो चीज़े हैं ये दोनों चीज़े समझनी जरूरी है इसलिए जो आज ये कहता है कि कमिनिस्टों ने गलितों के लिए क्या किया ये इतिहास और facts के साथ बत्तमीजी है कि कमिनिस्टों ने revolutionary communist ने कुछ नहीं किया गलितों के लिए ऐसी बात नहीं है इस समय भी चलता रहा revolutionary communist forces के साथ के बीच में और ये जो रणवीर सेना थी उसके बीच में जो कि भुईहारों और ठाकुरों और ब्रामणों का एक feudal reaction एक आप कह सकते हैं एक तरीके से उसके खिलाब जो लडाई चलती रही वो कमिनिस्टों कहीं नेत्रे तुम्हें के लिए और अगर इसने जलितों ने कभी नीले जंडे के नीचे लड़ते हुए नहीं दिये ये fact है और you have to accept the fact, we have to call a spade a spade लेकिन ये सब के बावजूद communist movement का जो weakness था वो ये था कि कास question को theoretically historically उसको समझने में वो असफल रहा और ये communist movement की कोई isolated failure नहीं थी ये जो communist party 26 साल तक काम करते हुए हिंदुस्तान में revolution का path क्या होगा, कैसे होगा, कौन friend forces है, कौन enemy forces है, friend forces का मोर्चा कैसे बनेगा, किसके खिलास क्रामती करनी है, कैसी क्रामती करनी है, socialist revolution करना है या democratic revolution करना है ये तक तै करने में accurately और articulate तरीके से नाकाम्याब रही, उस communist party से ये उम्मीद करना कि वो caste, gender, environment, इन सारे सवालों पे एक balanced stand ले पाता, ये हमें लगता है कि आकाश कुसुम की अभिलाशा करने के समाने, ये बहुत, ये मांग ही है, डिमांड ही बहुत जलाता है, एक ऐसे communist movement स इतना weak रहा था, historically, right from its inception, अपने शुरुआत से जो इतना weak रहा था, इसलिए communist movement का जो बड़ा लैकुना था, वो अप उसके caste को न समझने कि उसकी failure को, communist movement के overall political failure के एक पार्ट के तोर पे देखा जाना चाहिए, वरना से इस नतीजे पर पहुंचेंगे कि revolutionary communist movement जो है, वो ब्र उसमें leadership में थे, क्योंकि अक्सर ये सवाल पूछा जाता है, communist party में के central committee में धनित कौन था, इसके जवाब में ये पूछा जा सकता है, कि independent labor party के leading core में मजदूर कौन था, नहीं था कोई, तो ये सवाल बेकार है, और कोई भी oppressed community, अपना organic intellectual, जो ग्रामशी ने कहा था, वो एक लंबे political struggle, political education और training के पाद तयार कर पाती है, और एकदम शुरुवात से ये उम्मीद करना कि political movements में धलित leadership आ जाएगी, ये मुश्किल है, इवन धलित liberation movement में के leadership में, जो बहिश्क्रित सितकारणी सभा बनी थी, उसके जो मुख्य नेता थे, वो एक सेतलवार थे, जो कि प्राम है कहां पैदा हुआ, इस नोट political analysis और political analysis की जानी जाएगी, इसलिए communist movement का failure यहां पर हम phrase कर सकते हैं, कि उसका जो overall ideological political failure था हिंदुस्तान के situation को समझ पाने में, बहाँ पर देखा जाना चाहिए, अब इस लंबे लंबे detours के बाद, बहुत अच्छा के आते हैं, कि अम जैसा कि मैंने पहले भी कहा, मेरा मामना है उसकी शुरुआत अमबेटकर के philosophical origin से की जानी चाहिए, कि अमबेटकर का philosophical commitment किस ideology किस philosophy के पर देखा, और यहां से ही उनकी politics निकल के आ रही थी, और इस मामने में हमें लगता है कि अमबेटकर के मूसे ही यह बात सुनी जानी चाहि यह हमें नहीं लगता है कि उतना important है, अमबेटकर खुद इस बारे में क्या कहते थे, यह हमें लगता है समझना सबसे important है, एक बात ता है कि अमबेटकर के anti-caste movement और दलिक liberation movement में जो मुझे लगता है, दो major contributions थे, पहला contribution जिसको हम कह सकते हैं कि दलिक identity को establish करना, जो self respect और दल consciousness होती है, कि अगर हमें वराबर का मौका दिया जाए, और हमें लगतार वो education और training हमें भी मिले, जो कि सवर्ण घरों के और elite घरों के लोगों को मिलती है, तो हम किसी मायने में किसी से पीछे नहीं, यह जो दलिक dignity का एक और दलिक identity को establish करने का काम था, इसलिए अमबेटकर का एक बड़ा योगदान था, यह नहीं कहूँगा कि सिर्फ अमबेटकर का योगदान था, क्योंकि फुले, परियार और साथ में communist movement का भी इसमें एक योगदान था, लेकिन अमबेटकर का जो एक पहला major, एक epochal contribution हम बोल सकते हैं, वो यह था कि उन्होंने दलिक डिगनिटी क कि उसको established किया, दूसरा बड़ा contribution जो अमबेटकर का था, वो यह था कि उन्होंने national political agenda पे, कास्ट को पहली बार अपने पूरे importance और significance के साथ इस्टाब्लिश किया, Congress के program में उसके पहले कभी कास्ट के साथ deal करने का कोई item नहीं था, उनके agenda में, और जब अमबेटकर का movement आगे बढ़ता है थोड़ा, वहां से पहली बार national political agenda में, एक तरीके से कास्ट अपने पूरे prominence और अपने पूरे महत्यों के साथ, अपने पूरे गंभीरता के साथ, अपनी gravity के साथ, वो establish होता है, इसनी शुरूआप पहले अंबेटकर के इन दो major contributions के recognition और उसको acknowledge करने के साथ हो लिए, इसमें कोई शक नहीं है, even अंबेटकर से disagree ज को ना कारने के लिए, इसलिए ये clear cut contribution है, लेकिन अंबेटकर का जो philosophical आप कह सकते हैं कि एक तरीके से origin है, उसके बारे में अंबेटकर खुद बहुत ही franks है, और इसको कभी अंबेटकर ने छिपाया नहीं, अंबेटकर जो उन्होंने बार बार कहा भी है कई जगए, innovation of caste में state and minorities में, untouchables who, are they and why they became untouchables, इस तरह की या, इस तरह की जो तमाम उनके works हैं, उनमें अपने इस चीज़ को acknowledge करते हैं, जिसनों साफ तोर पर बोलते हैं कि मेरी पूरी politics और मेरा पूरा intellectual life, I owe to John Dewey, John Dewey जो की Columbia University में उनके teacher थे, एक तरीके से उनके friend philosopher guide थे, और American philosophy में प्रैमि pragmatist philosophy का एक major, आप कह सकते हैं, high priest उनको बोल सकते हैं, जो pragmatist philosophy का एक major figure है, और Ambedkar इस मामने में honestly उन्होंने deviant pragmatism जो था, अपने political practice में, अपने philosophical views में, अपने social program में, उससे कभी ज़्यादा deviate दी किया, इसका ये कता ही मतलब नहीं है, कि Ambedkar ने जो कुछ कहा उसको deviant pragmatism पर reduce किया जा सकता है, लेकिन इतना तय है कि Ambedkar ने जो कुछ कहा, उसमें उनके लिए एक guiding light का का काम, वो Dewey का political thought कर रहा था, एक, आप कह सकते हैं, ideological compass, जैसे होता है ने, जो कमदर में जहाद उतरता है, तो compass का जो रोल होता है उस जहाद के लिए, और जहादियों के लिए वही रोल Durian Pragmatism का Ambedkar के लिए था, अब मतलब मुझे लगता है कि फोड़ा time इस पे खर्च किया जाना चाहिए, यह समझने के लिए, कि Durian Pragmatism या in general Pragmatism था गया, और वो किस historical context में अमेरिका में पैदा हुआ, और वो किस तरीके से influential वहां के politics में हुआ, और वो किस तरीके से Ambedkar ने उससे सीथा, उससे लिया और उसको अपनी guiding philosophy के तौर पे स्विकार किया, American आप कह सकते हैं कि जो philosophy लेकिन उससे पहले मुझे लगता है कि इस चीज़ को भी थोड़ा सा clarify करना जरूरी है, कि कोई भी individual या किसी कोई भी movement उसकी philosophy वो आसमान से नहीं टपक पड़ती है, वो अपने पीछे मौझूद philosophical traditions के उपर build करती है, वो कोई एकदम से it doesn't drop from the sky, just like that, वो उसके पीछे जो philosophical past है, philosophy traditions का, conventions का एक history है, उसके उपर वो build करती है, कोई भी नई philosophy और किती भी philosophy का propounder, उसको propound करने वाले लोग, वो अपने समय में और अपने समय के सवालों का करते हुए अपनी politics को पैदा करते है, और इस तरह से कोई भी नई philosophy, वो पुरानी philosophy को negate भी करती है, और negate करते हुए उसके सीखती भी है, अगर hegelian terms में बात करें, तो यह simple negation नहीं होता है, जिसको रोजमर्रा को इसमें negation नकार्ना समझा जाता है, negation से hegel का मतलब था sublation, sublate करते हुए कोई भी चीज, और कोई भी इंसान, history, कोई भी entity, वो अपने आपको negate करते हुए आगे बढ़ती है, और sublation का मतलब होता है कि कि किसी भी नए stage में change का भी element होता है, और continuity का भी element होता है, और continuity का जो element था, उसको भी समझना जरूरी है, हम बेटकर pragmatist philosophy के पैदा को कुछ stages में divide किया जा है, तो American continental philosophy को तीन phases या stages में divide किया जा करता है, पहला stage था age of enlightenment, जब American nation established होता है, 1776 में first American revolution होता है, Tom Payne के rights of man को वो अपने guiding thought के तौर पे लेता है, और उसका पूरा political expression जो है अमेरिका के declaration of independence में साफ तौर पे आता है, वो एक shadow के तौर पे उस declaration of independence के पीछे, वो Tom Payne का declaration of rights of man, जिसमें दोनों पढ़ा है, वो देख सकता है, clear cut method है, और ये पहला major stage था, जो American philosophy के development में हम अपने सामने देखते हैं, अब इसका जो historical context है, उसकी भी peculiarity को समझने की दरूर है, American nation, एक capitalist nation के तौर पर ही establish हुआ, और उसका कोई लंबा feudal past नहीं जैसे French revolution भी 1789 में हुआ, या British glorious revolution जो Oliver Cronvill के leadership में हुआ, उसके पीछे एक लंबा feudal past था, एक लंबा feudal baggage उन revolution के या उसका गोज उनके पीछ पे लगा हुआ था, American revolution के साथ और American capitalism के साथ ये बात लागू नहीं हो जोगी, अमेरिका एक capitalist nation के तौर पर ही establish हुआ, 1776 में, और जब वो establish हुआ, तो वहाँ पर जिसको लोग ने कहा है कि उस American capitalism को किस characteristic feature से पहचाना जा सकता है, वो है fullness of capitalism, इसका जो fullness है, और कहा जाए कि जो ideals, French revolution को guide कर रहे थे, या enlightenment philosopher, जिन ideals को पेश कर रहे थे, rights of man के जरिए, या फिर उस समय, जिसकी process काफी पहले से शुरू हो गई थ लिखना, और Tom Payne का rights of man लिखना, या दीदरो literature के field में जो कर रहे थे, encyclopedist जिनको बोला गया, जिनोंने पहली बार reason, rationality, modernity की बात थी, जिनोंने पहली बार feudal idleness, feudal aristocracy, और feudal lords का जो parasitism था, उसको critique किया, reformation के दोर से भी इस process को देख सकते हैं, जो protestant religion पैदा हुआ, एक religious reform movement के तोर पे Christianity के ambit के भीतर, जिसको Weber ने कहा, ethics of entrepreneurship, spirit of entrepreneurship और spirit of capitalism, जो एक workmanship का, मेहनत का, काम करने का, और idleness के खिलाफ, और aristocracy के parasitism के खिलाफ, जो पूरा एक philosophy पैदा हुआ, वो philosophy अपने most ideal form में, वो अमेरिका में establish हुआ, अमेरिका में ये दौर था age of enlightenment का, जब American capitalist nation established होता है, और एक ऐसे historical और geographical और social context में American nation पैदा होता है, जिसके inward expansion और outward expansion के unlimited potentiality थी, अमेरिका आज तक अगर आप देखें, तो coast पे सबसे ज़्यादा बढ़ा हुआ है, बीच का जो हिस्ता है, it's relatively less inevitable, और coast पे बढ़ा हुआ है, अभी बहुत immense natural resources अमेरिका में जो untapped है, और अभी अगर Middle East से oil आना बंद हो जाए अमेरिका को, तो अमेरिका के अपने petroleum reserves इतने हैं, जितने से अमेरिका के present level of consumption पे, वो 40 साल सक चल सकता है, आराम से, बिना किसी Middle East से import, oil और natural gas ते, तो उसके अपने natural resources आप सोचिए उस समय कितने होंगे, जिस समय अभी capitalism conquer कर रहा था जो original inhabitants थे वहाँ के indigenous communities थी, उनके पूरे genocides चल रहे थे, gold rush का दौर था, जिस समय, मतलब आप Californian gold rush जिन्होंने modern times, sorry, gold rush देखिये, Charlie Chaplin की, वो उसके relate कर सकते हैं कि क्या पूरा दौर था, तो ये inward और outward expansion ने, ये जो पहला दौर था American philosophy के development का, जिसको age of enlightenment का दौर कह सकते हैं, उसमें इसमें पूरे American population में एक खास किसम के, आप कह सकते हैं, खास किसम के social psyche को किया, जो social psyche उस समय ही, अमेरिका के तमाम philosopher, political thinkers और even वहाँ के Indians, जो वहाँ के मुहावरे थे, वहाँ के saints थी, उस तक में express हो रहा था, जैसे कुछ, बहुत ही चलती हुई, मतलब American saints हैं, जिनका खूब इसमाल होता है, आज भी अमेरिका में, American films में, Hollywood films में आप देख सकते हैं, जैसे कि, I'll try anything once, मैं किसी दी चीज को एक बार try करूँगा, या what it's good for, इसका क्या फायदा है, या फिर pursuit of happiness, pursuit of wealth, एक खास किसम के individualist philosophy, और एक खास किसम का free choice का philosophy, जो free choice और individualism की philosophy, feudal aristocracy, autocracy और पैदा हुई थी, और उस दोर में, American nation के development में उसका progressive हो था, इसमें कोई शक्ती बात नहीं है, दूसरा major state जो American philosophy में आता है, जिसको आप बोल सकते हैं, transcendentalism, ये transcendentalism का stage आता है, 1860 में, जबकी civil war चल रहा था, second American revolution भी उसको बोला जाता है, civil war में immersion, उस समय उसके main representative थे, इमर्सल जो transcendentalism को preach कर रहे थे, उसकी काफी inspiration वो Kant से लेते थे, Kant की philosophy थे, लेकिन उनका main source वही था, declaration of rights of man, और declaration of American independence, ये दोनों से ही वो सीख रहे थे, इमर्सल ने कहा भी था, कि I am just a traveler, I don't have a baggage of past on my back, I just do, ना बस करता हूँ, क्योंकि ये जो पूरा एक ethic, work ethic, ये workmanship का जो एक पूरा ethic था, ये American social psyche में सब तक बहुत गहरे से बैठ चुका था, और even जो लोग भी थे, आम जनता भी थी, वो भी इस पूरे social ideology से, काफी हद तक आप कह सकते हैं, कि social ideology है hegemonic बन चुकी थे, socially hegemonic बन चुकी थे, इमर्संग के दौर के बाद के साथ ही, जो है American capitalism का एक नया दौर शुरू होता है, ये तो दो major philosophical milestones के, age of enlightenment, transcendentalism, इस 1860 civil war के बाद, जिसमें north और south, modern capitalist, north और slaveocracy को लागू करने वाले south, plantation economy को लागू करने वाले south के बीच पे लड़ाई हुई, लिंकन फिल्म जिन्होंने देखी है, वो थोड़ा सा उससे relate कर सकते हैं, जो American history के इस दिन से, वो उससे बहतर समझते हैंगे इस चीज़ को, तीसरा जो दौर जो होता है, वो बहुत जल्दी शुरू होता है, क्योंकि American capitalism एक नया phase में एंटर करता है, 1860 से, और यही से pragmatism का दौर शुरू होता है, आप कह सकते हैं कि late 1860, 1870 से, जब American capitalism free competition से monopolization के दौर में प्रवेश करता है, और यह monopolization और big capital और corporate capital के dominance के establish होने की process, 1860 से लेकर end of second world war तक, मतला unhindered परीके से करती है, जिसका में America में free competition का दौर था, American capitalism अभी inward potentialities को अपने exploit कर रहा था, outward potentialities को exploit कर रहा था, उस समय वहाँ पर जो capital और labor का contradiction था, वो बहुत उभर के सामने नहीं आ रहा था, क्योंकि अभी development, capitalist development की potentialities अभी पूरी तरीके से exhaust नहीं हुई थी, और इस पज़े से वहाँ working class और capitalist class के बीच का contradiction भी बहुत उभर के सामने नहीं आ पा रहा इसी दौर में American capitalism जो है, वो monopolization के दौर में प्रिवेश करता है, और monopolization के साथ जो है, एक और process शुरू होती है, जिसको आप कह सकते हैं कि dispossession के एक process शुरू होती है, जो small owners थे, small proprietors थे, petty bourgeois जिसको आप बोल सकते हैं Marxist terminology में, अलाकि यह Marxist terminology उसके पहले से मोजी हुद है, यह एक पूरा movement खड़ा रहता है, एक populist किसम का movement, जो की वास्तों में workers का movement नहीं था, उन workers का movement नहीं था, who has nothing to lose, यह उस petty bourgeoisie का movement था, जिसके सर पे dispossession की तलवार लटकी हुद, और हर देश में जब capitalist development अपनी monopolization के stage में कहुँचता है, तो ऐसा एक petty bourgeoisie का movement शुरू होता है, एक पॉपुलिस किसम का movement, जो, it is driven by a nostalgia for the past, कि past कि हमारे founding fathers ने बोला था, कि pursuit of happiness, equal opportunities for all, protestant ethics, work plan ethics, और उस समय, पूरी इस तरह के Benjamin Franklin, जो प्रेसिदेंट थे अमेरिका के, उन्होंने बाकाइदा एक किताब लिकी थी, ती पूर रिचार्स अर्मनिक, जिस पूर रिचार्स अर्मन इसके करसी का मजाय कुलाया जाता था, rags to riches की कहानी होची थी, कि हमार कुला जो बहुत महनत रता था, तो महनत रहोगे, अपने इंडिविवर के वरोसा रखोगे, और तुम free competition में उत्रो का और तुम काबिल हो, तो तुम जरूर एक दिन अभी बन जाओगे, pursuit of happiness, pursuit of accumulating wealth, इसका जो तुरा था, यह आप सपना तूटने रहा, जैसे बड़े-बड़े corporate houses, बड़ी-बड़ी companyya form ओनी शुरूरी, monopolization शुरूरी, यह जो सपना था, यह पेटी बूर्जुवा के बर्मादी के साथ तूट रहा था, और उसी सहने 1880s में, इस dispossessed होती हुई पेटी बू यह उसके मतलब एक तरही के से main leaders थी, और यह party जो खड़ी होती है, इसका clear का aim यह था, कि जो पेटी बूर्जुवादी का aspiration और वो इस चीज को appeal करता था, कि दो को हमारे founding fathers, rights of men में बराभरी की बात, सब लोग खुश हो जाएंगे, pursuit of happiness, और वो crude इसम का utilitarianism उसको preach किया था और अब वो अपना tool था, तो वो, it was a tirade, populist party's politics, it was a tirade against monopoly houses, big companies, big capital, लेकिन साखी में बहुतने हैं, को working class movement से भी, it took equal pain to dissociate itself from the working class movement, कभी भी working class movement के साथ, जुड के नहीं चला, और इस वज़े से working class movement एक खास तर time पे, इससे आलब होने लगा, फिर तरह तरह के सिंदिलist anarchist और communist trends जोते, अमेरिका में बहुतने शुरुआ की गवर्में, अधी 20th century में, working class movement तो उसमें चला गया, और इसके साथ, populist party के movement था, वो collapse किया, और populist party की बचे मुचे लोग ने, उन्होंने democratic party की बचे मुचे लोग दिया, और democratic party में तब से एक populist movement वाला populist party वाले trend आज भी है, इसका ने भी है, और इनन American society में, पॉपलिस party में जो वाले trend था, जो के बूजवा का एस्पिरेशन को चोटे मानिकों की चाहत को उन्हों के एस्पिरेशन को रिपरजेंट काता था, वो American society में भी आज था, आप लोग में से बहुत दोब ने Occupy Wall Street movement के नम सुना होगा, OWS, वो OWS थी कोई workers का movement नहीं है, बेसिकि उसना workers भी गहते, लेकिन OWS movement की जो politics थी, वो काफी हन तक उसी के continue, उसका जो आप कह सकते है true predecessor है, वो populist party है, वो किसी किसम का कोई communist movement है, किसी किसम का कोई revolutionary movement नहीं है, क्योंकि वो इन ही quality के खिलाफ कर रह रहे थे, वो 99% versus 1% की बात लेकिन वो ज्यानल तर उन लोगों की नहाई की बात कर रहे थे, जो बर्बाद होने crisis के दौर में, जो अमेरिकन working class या अमेरिकन पेटी बुजवाजी middle classes, जो बर्बाद हो रहे थे, वो बर्बाद होते हैं मिडल क्रास की aspirations को ज्यादा रहे हैं, और हार देश में, जब capitalist development अ जेपी का संपूर क्रांती का नारा, और most recently India against corruption और आम आगनी पाल्टी का रहे हैं, यह इसी किसम का पेटी बुजवा पॉपलिस्ट मूब्में जो middle class के बर्बाद होते हुए या बर्बादी का खतरा जेल रहे है, middle class के spheres और उनके aspirations को represent करता है, और चुकि यह class बीच में टांता की जाएं, किया होका है? इससे में रूप्स पेटीस कहो गई है, या भ्रष्टा जार खतम करो भ्रष्टा चार क्या होता है? अब भ्रष्टा जार होते है। कोई प्रॉस्ट डिलन सिस्टम होगा, तो इसमें भ्रष्टा जार होगा, आप पैसा कमाओ, लौभी बनो वेज़ बच्चा बड़ा होके कोई भ्रैस को दिकारी बंद आता है, तो कोई अन्हाजारे प्रकट रुते हैं गोडिने के लिए नामाद, ब्रैस के चाहब है। तो वो अपने वजबन से वही तेमिकों को रिलाई करेगा गए ऐसे प्रिचर्स को रिलाई करेगा। और अकसर इस तरह के सारे नारे, middle class को बहत अप्रिन करता है। जो नहीं जानते ही नारों का मजला भी कहा है। तो वो उसके पीछे चलने रखते हैं, एक किसम का रोमांटिक अपसर्ज आफ पेटी बूजवाजी का है, एक किसम का रोमांटिक रिवेलियन होता है पेटी बूजवाजी का, जो इंडिया अगे इस करक्षिन जा इसलेकी मुवेंट में सामने आता है, बस एक अलेगरी मतलब या इस द्र होता है, जो इसके है किचा बरा कर रहा कर रहा था, पॉबॉलिस्ट पॉलिग्स Fra secissie руандia, प्रिज्ट पॉलिट्स के साथ प्रेग्माद पॉलिट्स के साथ प्रेग्माद प्रेग्माद धरीक्ष्टा। और जो सबसे पहले pragmatist politicians थे, pragmatist philosophers थे, वो इसी populist party के उससे जुड़े हुए थे, जो pragmatism शब्द है, वो Charles Pierce नामके एक idealist pragmatist philosopher ने coin किया था, जो कि pragma से निकला है, Latin word है pragma जिसका मतलब होता action, उसके दूसरे आगे बड़े philosopher आये William James, वो भी idealist है, वो थोड़ा सा आगे ले गा वो थे John Dewey, John Dewey के साथ pragmatist philosophy आप कह सकते हैं कि अपने शीर्ष पर, अपने pinnacle पर पहुंचती है, अपने total उसमें खिल-खिल के मतलब सामने आती है, और John Dewey की फिलोसफी pragmatism की थी क्या, अब इस पे थोड़ी बात चिर्की रहने चाहिए, John Dewey की जो philosophy थी, वो inspiration लेती थ सकते हैं कि चार major उसके sources प्रेस सकते हैं, एक था British empiricism की पूरी धारा थी, दूसरा था French and Continental जो positivism की धारा थी, August Compt, वगएरा, तीसरा था Darwinism, Darwin का evolution की theory थी वो, और चौथा एक हद तक आप कह सकते हैं, Hegel, Hegel का जो idealism था और dialectical thought था, उसके ये चार major sources थे, जिससे वो लेते थ इन से वो क्या-क्या चीजें लेते था, इस पे अगर थोड़ा गौर किया दे तो और चीजें पश्ट हो जाएंगी, empiricism और positivism का ये मानना होता है कि जो देख रहा है, वही सच है, जो phenomena और essence में कोई gap नहीं होता है, जो परिघटना है, और सार्तत्व है, उसके बीच में इन से जाना हूँ, वही सच है, या फिर कि कोजिटो अर्गोसम, जिसने, I think, therefore I am, कि मैं सोचता हूँ, इसलिए मैं हूँ, जिन्होंने बोला कि, कांट भी उसमें एक तरीके से आते हैं, तो उनका जो critical philosophy था और Hume का जो agnosticism था, वो भी उसी tradition में एक तरीके से आता था, हला कभी पूरी तरीके से आप जान नहीं करते, वो कुछ होगा, लेकिन आप नहीं जा सकते, you can only observe it, और चुकि आप उसको जान नहीं सकते, इसलिए किसी चीज के पैदा होने, का आप कोई causative analysis नहीं कर सकते, cause and effect, उसका कोई cause आप, इसका कोशिश भी करना, ये जानने की, कि जाना जैसा है, तो ऐसा क्यों है, क्योंकि उसका कोई causal analysis नहीं हो सकता, उसका कोई causation नहीं किया जा सकता, इसको Dewey ने भी पूरी तरीके से अपनाया, Dewey का भी ये कहना था, कि कोई भी a priori theory नहीं हो चाहिए, किसे भी कितम के scientific generalization के वो खिलाख हो, उनका ये बोलना था, कि जो हमारे साम में है, उसको हमें देखना चाहिए, and we should take a tentative idea and implement it, एक हमको tentative idea लेना था, हमको देखना चाहिए, उसको observe करके जो हमें समझ में आता है, उसके आधार पे tentative idea हमें develop करना चाहिए, जिसको आप hypothesis बोल सकते हैं, और उस hypothesis को हमें implement करना चाहिए, if it works, then you have to cling to it, if it doesn't work, आप उसको छोड़ दीजे, and you take another tentative idea and implement it, and you have to keep doing it, जिसको उन्होंने बोला, progressive experimentation, trial and error का method, hit and trial का method, कि आप लेते हैं, और आप करते हैं, और आप अपने किसी भी past failure का समप करने की भी आपको कोई जरूरत नहीं है, कि अगर आपके पिछले experiments fail किये, तो उस तक क्या कारण थ कि आपके theory में, या आपके approach और method में कोई weakness थी, इसको analyze करने की कोई जरूरत नहीं है, because you can never know that, क्योंकि आप phenomena को कभी thing in itself के तोर के आप जान ही नहीं सकते हैं, तो ये पहला major influence, जिससे John Dewey ने ये नतीजह निकाला, कि और उन्होंने एक और भी चीज़ बोली थी, उन्होंन agnosticism था, कि आप जब हैं, तभी से बुनिया शुरू होती है, जिसको उन्होंने बला realm of pure experience, शुद्ध अनुभा, ये प्रांट से ही उन्होंने लिया था, realm of pure experience, और यहाँ पर जाके वो कहते हैं, कि इसलिए कोई भी past का analysis करने है, उसको theorize करने है, या किसी scientific theorization की की कोई जर होती है, पहला major, जो आप कह सकते है, टैनिक, devian pragmatism का है, वो ये था, उसके बाद दूसरा उनका जो ये था, वो ये था कि, दूसरा जो Darwin से बोलेते था, वो था incrementalism, उनका ये मानना था कि nature और society में, जो changes होते हैं, वो हमेशा gradual होते हैं, gradualism या incrementalism जिसको बोला गया है, Darwin ने बोला था, nature doesn't take leaps, nature में कोई leap नहीं लगती है, हलाकि बाद में evolution की theory ने बताया, कि mutations के form में leaps लगती है, evolution की भी process होती है, वो एक, दो, तीन, चार, ऐसे नहीं बढ़ती है, उसमें बहुत सारे नए traits accumulate होते हैं, और नए traits accumulate होने के बाद, पुराने species form में further development possible नहीं होता और leaps लगते हैं, बीच में, वो species के development में, ये flora fauna दोनों के लिए, it holds true, जो evolution की, हाला कि Darwin के time में, जो Darwin के evolution की theory थी, वो ये नहीं मानती है, उनका मानना था कि पूरा जो development होता है, वो gradual होता है, incremental होता है, 1, 2, 3, 4, arithmetic progression में होता है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, इस तरीके से होता है, और Dewey इसको लेते थे, उनका मानना था कि society मेरी कोई भी change without leaps होता है, उसमें कोई leap नहीं लगती है, वो एक दीरे दीरे होता है, reformist, यहीं से reformist उनका पूरा बोल करता है, कि reforms के जरीए incremental change होगा, वो कभी भी उसमें कोई radical shift नहीं हागा, या कोई revolutionary change नहीं हागा, यहां तो वो एक और चीज लेते थे, कि Dewey का यह मानना था कि nature और society, दोनों में कोई real contradiction नहीं होता है, मतलब उसमें कोई opposing forces नहीं होती है, contradiction हमेशा perceived होता है, society में भी हमेशा contradiction जोता है, वो perceived होता है, और इसलिए वो society को, जो Dewey का society का conceptualization था, वो conceptualization यह था कि it's the, क्या बोलेंगे उसको, ensemble of disparate groups, society जो और उस disparate groups में उस सब कुछ जोड़ते था, वोला एक baseball team भी उसमें आती थी, एक trade union भी उसमें आता था, एक employers association भी उसमें आता था, एक assembly भी उसमें आती थी, सब कुछ आता था, except class, class में आता था, class को कभी उस तरीके से वो नहीं मानते थे, उनका मानना था कि यह जो perceived contradiction होता है, यह perceived ही होता है, यह कहीं भी real नहीं होता है, society में जो different groups में कोई real contradiction नहीं होता है, यह perceived होता है, और इस perceived contradiction को resolve कौन करता है? जी का यह कहना था कि state is the great mediator दूसरे शब्दों में जी का यह कहना था कि state is the most rational actor in society इसलिए वो intervention करके उस perceived contradiction को resolve करदा है एक जिए का जी एक analogy draw करते हैं एक metaphor draw करते हैं जिसमें वो बोलते हैं कि workers due to their place in society they have a natural tendency to become communist and the capitalist due to their own location in the society तेयरी को कुछ लोग ऑपरेशनिलिजम भी कहते हैं और Dewey के Theories इसे ने बहुत लोग प्रभावित थे और उस तरह के Theories अलग अलग रेल्ड में बहुत लोग प्रपाउंड कर रहे थे जैसे Edison जो scientist था वो कभी भी किसी भी किस्विक्सम के अपने खुद के inventions के theorization के खिलाफ था बहुत है कोई scientific theory बिल्ड करने कोई जरूवत नहीं है मैं experiments trial and error था और उसने ज्यादतर inventions trial and error थे किये थे Edison में वो कुछ 200-100 के आसपास उसने inventions किये थे लेकिन ज्यादतर उसके सारे inventions जोए किसी scientific theory पर बेस नहीं थे वो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि trial and error के method पर बेस थे तो इसलिए Dewey का यह कहना था कि science में theory की कोई value नहीं है what is important is instruments instruments precede knowledge वो knowledge से पहले instrument का था यहीं के यह शब instrumentalism निकला जिसको Dewey ने अपने philosophy को characterize करने के लिए use भी किया Ford का भी यही कहना था Henry Ford जिसने car company establish की थी तो American society में भी उसका base था पहले से अलग-अलग लोग उस बात को कह रहे थे अपने अपने तरीके से as a philosopher John Dewey generalized it उसको theorize किया John Dewey ने John Dewey का एक standpoint इसके बारे में भी जो था religion के बारे में वह बहुत इंट्रेस्टिंग है John Dewey ने 1890 में कुछ lectures दिये थे जिसका नाम था common faith common faith के lectures में उन्होंने कहा कि I don't believe in a supernatural power but I believe that religion should exist in society as a humanist code of ethics मैं किसी भगवान में यकीन नहीं करता हूं लेकिन religion को society में humanist code के तौर पे होना चाहिए अंबेटकर भी इस बात को मान को बहुत हैं अंबेटकर ने इसको ज्यों करती हो लिए था अंबेटकर मतलब ज्यादतर चीज़ें अंबेटकर के political practice में किस तरीके से आती हैं वो भी मैं पश्ट करने की कोशिश करूंगा तो यह कुछ major मतलब किसको summarize किया जाए तो पहली चीज़ जो ज्योई इन pragmatism की खासियत थी वो यह थी कि वो किसी भी a priori theory मतलब पहले से आपके पाग कोई theory हो जिस theory को आप implement करें इसमें वो यकीन नहीं करते थे हलाकि obviously आप पहले से आपके पास at the point of a region आपके पास पहले से कोई theory नहीं होगी आप practice से ही knowledge पैदा होगा लेकिन practice से जो knowledge पैदा होगा और फिर जब जब जन्रलाइज होगा तो वो further practice को guide भी करता है और further practice को guide करने के process में वो अपने आपको भी बदलता है जैसे कोई भी आदमी जो है माली जे आपको छूता है पहली वाई वो जलता है तो बार बार वो आपको छू के जल के नहीं जानेगा कि आपको छूने जहाद जलता है उसके पास जो एक knowledge आया वहां से वो फिर आगे बढ़ता है फिर वो आग के characteristics को समझने आग क्या है इसके scientific character और nature को समझने की दिशा में आगे बढ़ता है तो इसलिए लेकिन डिवी इस बात को नहीं मालते थे वो pragmatist चुकी थी तो वो pragma में यकीम करते थे बस action में तो पह प्रिवियस थेयरी को with complete disregard to previous theory आप कुछ नहीं आप पैदा कर देंगे आप पीछे की theories को पढ़के ही आप lab में कुछ समझके ही आप lab में आगे कुछ का से यह बात अलग है कि वो theory भी practice से वेवलब हुई है लेकिन in its part theory also guides practice दूसरी चीज उनका यह मानना था कि सारा change incremental होता है नेचर या society में it's always gradual उसमें कोई leaps नहीं लगते उसमें कोई radical shift नहीं होता है वो gradual होता है पीसरी चीज़ की कोई भी causation possible नहीं है किसी भी phenomenon का कोई causation possible नहीं है इसलिए उसके causes में देखना और उसके आधार पे कोई political program बनाना या plan of action तेह करना यह बेकार है you have to take a tentative idea and implement it चौती ज़िसी दुए है कि society में कोई भी real contradiction नहीं होता है नेचर में भी real contradiction नहीं होता है और जो भी contradiction होता है वो perceived होता है और उस perceived contradiction को resolve करने का काम state करता है क्योंकि state is the most rational actor in society. कोई भी social change भी होगा तो इसको engender करने का काम from below नहीं होगा, from above state करेगा. इसलिए state को यह करना और पर नहीं देखते थे, उसको great mediator इसी रिये गोलते थे, कि वो great mediator वो classes और जनता से ऊपर कहीं खड़ा है, और इस मामले में वो Russo-Hobbs log की social contract theory को ही मानते थे, state की जो social contract की theory है, कि individuals of society come together and they, with a consensus, surrender their rights to a sovereign body, which is supposed to look after their welfare. State का यह जो social contract का theory था, इसको मानते थे, इस मामले में पूरी तरीके थे, वहीं से वो यह नतीजा निकालते थे, कि society एक disparate groups का collection है, उसको class divided किसी entity के तौर पर नहीं देते हैं, वो disparate groups थे, जिनके बीच में कोई contradiction नहीं, और religion के बारे में, Dewee का stand है, अब यहां से हमें लगता है कि Ambedkar किस तरीके से Dewee से सीखते हैं, और Dewee के political philosophy को Indian situation में किस तरीके से लागू करते हैं, इसको Ambedkar की पूरी political practice से देखा जाना थाई है, Ambedkar का जो academic political career start होता है, वो आप कह सकते हैं, कि 1916 में Columbia University में कास्ट Genesis Origin and Function, ऐसे कुछ नाम था, उनके paper का, वो उन्होंने पेश किया था, और उसी के कुछ समय बाद ही उन्होंने एक किताब भी लिखी थी, Untouchables of the Children of India's Ghetto, उसमें इन दोनों में उन्होंने एक जो कास्ट के बारे में, कास्ट के ओरिजिन के बारे में बाग्ट की, कास्ट के ओरिजिन के बारे में जो अंबेटकर की theory थी, वो ये थी, कि ब्रामिन्स ने कास्ट सिस्टम को सोसाइटी पे जवरन इंपोज नहीं किया, ब्रामिन्स पर्सुएड़ेड़ दा सोसाइटी, ब्रामिन्स ने सोसाइटी को कन्विन्स कर दिया, कि हमारी वैल्यूस, हमारा मूल्यमान नेता है, हमारी ट्रेडिशन्स ये सुपिरियर है, और उसका एक पार्ट एंडोगेमी भी था, और उसमें एंडोगेमी को भी वो जोड़ के चलते थे, इस पे ब्राममनों ने बाकी सोसाइटी को कन्विन्स किया, और यहां से सोसाइटी में एंडोगेमी के लागू होने की वज़े से, कास्ट सिस्टम इनजेंडर हुआ. अब इसको कई हिस्टोरियन्स ने क्रिटिसाइज किया और राइट्ली क्रिटिसाइज किया है, ब्राम्मनों ने caste system को पैदा किया, तो ब्राम्मनों को किसमें पैदा किया, तब तो ब्राम्मनों की बात माननी पड़ेगी क्यों ब्रहमा ने उनको पैदा किया, तो यह historically इस theory को आप नहीं हो करते हैं, लेकिन problem यह है कि ज्यादा तर historiographical criticism जो Ambedkar के caste के origin का हुआ है, वो यह है और यहां ते Ambedkar का जो कास्ट का उन्होंने उस किताब में लिखा भी था कि it's a division of laborers, it's graded inequality, और इस वजह ते इसके abolition का काम ज्यादा मुश्किल बन जाता है, क्यों ज्यादा मुश्किल बन जाता है, तो यह उप्रेस है वो ही बते ही जाती हुए, और तो क्योंकि उप्रेस और जो Ambedkar का history पे भी काम है, it was directed in that direction, और वहां पे वो क्या identity building के जली वो क्या चीज़ रहता है, वो यह कहते हैं कि, जो कि आगे कि उनके किताब ने आया भी, untouchables who are they and why they became untouchables, उसमे उन्होंने कहा है, untouchables कौन से तो उसके लिए वो एक पूरी theory रखते हैं, इसमे उन्होंन उसकी race का racist के करते हैं, इसका origin race में, ethnic और race-pour में, उसको reject करते हैं Ambedkar, उसको नहीं मानते हैं Ambedkar, Ambedkar ये बोलते हैं कि हर पुरानी civilization, छोड़ दो, जाने बुछे, हर जो पुरानी civilization, ancient civilization हैं, उनकी history में एक दौर आता है, जब outside invaders ने उनको का उदर किया, जो original inhabitants से उनको subjugate किया और उनको subjugate करके उन्होंने एक नीचे case takers में पहुंचाया, यही बात वो आपने 1948 की book, Untouchables, Who Are They and Why They Became Untouchables में कहते हैं, कि हिंदुस्तान में भी एक Hindu invasion या Brahminical invasion एक होता है, और वो ब्रामिनिकल invasion यहां के indigenous population की, indigenous tribes से, उसको वो हराता है, उसको subjugate करता है, और उसको ए उनको subjugate करके वो इन ब्राम्मनों ने या Aryans ने जो भी उसको आप कह लिए, उन्होंने अपने settlement, जो village settlement थे, उन village settlement की periphery पे ने बताया, जो conquered tribe थी, जो हारी हुई जातिया थी, उनको अपने settlement के outskirts पे बताया, जिनका काम यह था, कि वो जो अभी भी भी un-conquered tribes है, उनके हम से ब्रह्मनिकल सिविलाइजेशन की हिफादत पर है, यह मैं शब्दों का इधर उसकता है, मैं लगभग लगभग Ambedkar को को कोट कर रहा हूँ, और उन्होंने काया कि यह जो tribe की इनको वो नाम देते है, broken men, दनित वही थे नितलाया चाहता, जिसका महराथी उसमें मतलब दन तो वो बुद्धिजम के पहले followers बने और वो अंसक्त बुद्धिजम के follower बने रहे, बाद में जब बुद्धिजम की defeat होती है, हिंदुईजम के हाथों, तब भी वो बने रहे, बुद्ध के follower, और इस वजह से ब्रह्मनिकल reaction एक हुआ, और ब्रह्मन्स ने इस ब्रह्मनिकल की हिस्टोरियोगफी में untouchable तो बहुत काम हुआ है, विवेका नंज्या ने काम किया है, रामशरन शर्मा ने काम किया है, इवन नोन-मास्टिस हिस्टोरियोग ते भी कही काम किया है, और कुछ इस मामलक उनकी consensus है, यह नहीं है, और अन्टचबिलिटी का, अन्टचबिलि तो आप यह नहीं समझेंगे कि आम मेटकर कि यह सारे वर्क जो है, वो एक identity building के political project का पार्ट था, उनका मकसद यह था कि वो एक बहुदन समाद जिसके वो बात कर रहे थे, वो sense of soil का एक identity create कर रहे थे, broken man sense of soil का, जो कि यह डलित और शुद्र जातियां भी जो तमाम जातियो में बटी हुए और उनका आपस भी contradiction है, वो brahmanical reaction के खिलाफ और brahmanical hegemony के खिलाफ कहते लड़ सकती है अगर उनकी एक unitary identity है, और यह unitary identity देना ही अमबेटकर की historiography, जो कि basically historiography नहीं है, इस तो political three times, उतका मकसद था, तो यह पहला आप कह सकते हैं कि अमबेटकर का strategy था, identity building, और जेनोंगेत ने अपनी किताब में लिखा है, Dr. Ambedkar and Democratic Revolution India something like that, उन्होंने काया कि towards the end of his life, जब Ambedkar भी अपनी मृत्यू के करीब से, तो वो एक caste की grand theory पे काम कर रहे थे, जो की एक racialismic theory थे, उसमें वो यह कह रहे थे कि, एक तरीकिते clash of civilization की थीसी दे रहे थे, जिसमे उ और वो हिंदू conquest में, आप कह सकते हैं कि उन्हों ट्राइब को subjugate लिया, उनको दलित बनाया, उनको शुद्र जातियों को हिन उसमें पहुंचाया, वगरा वगरा, और उसके साफ में यही कुछ नए symbols भी पहला कर रहे थे, जिसमें एक major symbol था, अशोक, दी, मौरिया की, तो यहां पर भी historical accuracy में जाएंगे तो गलत, यह theory, लेकिन हम बेट करके इस पूरे theory propounding का basic मकसद था, गलिक्स और शूद्र के लिए unitary identity देना, ताकि ब्रामिनिकल हेजमनी का गिरोष किया जा, पहली है उसी strategy और यहां पर वो इकदम एक pragmatist standpoint के करना है, अगर आप उनके sources देख और दूसरा बुद्ध, जो बुद्धित literature था, trip protect वगरा, उसी पर ज्यादा rely करते हैं, अभी जाहते ही कि वो historical sources हैं, लेकिन वो literary sources है, fictional sources हैं, उनको deconstruct करके आप उससे historical information derive कर सकते हैं, as it is उसमें दी हुई चीज़ों को आप historical facts के तोर पे लेंगे, तो कई दिक्ततों का सामन जिसका मौनफोल्ड कमिटी कमिशन का काम था, Montegro Champs-Pol reform तो हुए थे, उसका काम था, electoral constituency को define कावा, electoral constituency कि सरी को territorial हो, separate electorate हो, minorities के लिए वगरा वगरा, उसको define करने से पहले एक कमिटी को भेजा गया, जिसके सामने अलग अलग जो समधायद थे, community के उनके leadership ने testimony रखी, 1919 में, South Borough Committee, Hindustan आई, Ambedkar चुकी पहले graduate थे, Dalit community से, और आपके सकते हैं कि, most knowledgeable person से, Dalit community में, तो उनको वहाँ पर बुलाया गया, टेस्टी में, तो 1919 में South Borough Committee के सामने, Ambedkar ने ये कहा, कि the main cleavage in Hindu society is not between Brahmins and non-Brahman, it's between touchables and untouchables, और इसलिए, आप untouchables के लिए, एक separate electorate दीजिए, या फिर reserve की कीजिए, अभी Ambedkar के लिए दोनों option होगा है, Ambedkar ने ठाए, इन दोनों में से कोई एक चीज हमें भी है, इसके बाद 1924 में भाईश्क्रित सितकारेणी सभा बनाते है Ambedkar, जिसका main aim था Dalit के बिच में, जिसका नारा था, educate, educate, organize, educate, educate, organize, basically Ambedkar क इन्होंने जो बनाया था, उसका basically ये नारा था, educate, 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 organize, उस नारे के साथ उन्होंने भाईश्क्रित सितकारेणी सभा की 1924 में शुरुआ थी, 1928 में साइमन कमिशन आया, और साइमन कमिशन के सामने Ambedkar ने भाईश्क्रित सितकारेणी सभा के तरफ से एक प्रपोजल दूसरे, वहाँ voting rights सारे caste के लोगों के पास होगा, इसमें कोई Dalit candidate जीट के आए बगावी, तो उसकी accountability तिर्फ Dalit के प्रती नहीं होगी, सब के प्रती होगी, क्योंकि उसको vote सब कम देगा, इसलिए उन्होंने कहा कि इसने एक जोड़ी, उन्होंने कहा कि either reserve seat with universal franchise for Dalit और separate electorate दो उन्होंने Simon Commission के सामने रख था, Simon Commission ने जो separate electorate की बाद सीट को स्विकार में किया, उन्होंने reserve seat की बाद को स्विकार किया, और उसमें ये भी जोड़ा, कि जो भी Dalit candidate होगा, उसको अपने योग्यता का एक certificate लेना पड़ेगा, प्रोविंस के governance, जिस भी प्रोविंस में उ उसको चुनाओ लड़ेगा, उसका colonial governor उसको एक certificate of eligibility एक तरीके से देगा, अमबेटकर इसके काफी disturb हो है, लेकिन फिर भी उन्होंने कोई confrontational stand, इस्टेट के खिलाफ, अमबेटकर ने कभी कोई confrontational stand, सीधे सीधे देना की जिए, उस तरीके से देखा जा, तो उसके मैं बाद म अमबेटकर रूलर थे, उनके दलाल थे, उनके दलाल थे, उनके दलाल थे, यह बखवास बात है, अमबेटकर ने कोई भी चीज कभी पद की चाहत मनी की, अगर अमबेटकर दलाल थे, एजेंट से अंगरेज हो के, तो quid pro quo के लिए करके न, तो मुझे पद दो, और मैं इससे बाद मैं आता हूँ, लेकिन बहरा, फिर साइमन कमिशन ने दिया रिजर्व सीट, लेकिन साइमन कमिशन रिपोर्ट रिमेंड देड रेटर, क्योंकि कॉंकि कॉंग्रेस उस रिपोर्ट के बनने में पार्ट वी थी, इसलिए इस डेड लॉक को रिजॉल्व करने के इसलिए 1930 और 1931 में दो roundtable conferences, लंडन में सभी लोग जानता हूंने, उस roundtable conference से भी ये deadlock reserve रिजर्व सीट देंगे या फिर separate electorate देंगे, अंतने British government ने 1932 में इंटर्वीन करके separate electorate देना साइथिया, लेकिन separate electorate देने के खिलास, गांधी जो है, यो कि उसमें, विरार की जेल में यर्वदा की जेल में बनता है, civil disobedience movement के जस्थबाद, तो वहाँ पर गांधी ने fast and to death शुरू कर दिया, और वो fast and to death के बाद अंतने आंबेड कर उनके सामने जुके, और उन्होंने, गांधी ने ये कहा कि आप 73 separate electorate लेने के बजाए, हम आपको 148 reserve fees देंगे, और उन Consequences में जहां Dalits comparatively ज्यादा numerous है, वहाँ पर आपको देंगे, तो उस पर जुके, इसको बहुत लोग ने कहा कि वो हिंदू reaction की डर से अंबेड कर दिए, लेकिन Christos Jefferlot, एक famous sociologist and political scientist है, उन्होंने लिखा कि में कारण ये नहीं था कि अंबेड कर को हिंदू reaction कर दा था, कि गांधी मर में कारण ये था कि उससर में Dalits following अलग-अलग trends की अगर हम compare करें, तो अंबेड कर से ज्यादा Dalits following गांधी जी अंबेड कर से ज्यादा Dalits गांधी के एक option में करें, और जो खापतर पे rural poor Dalits से वो communist party के साब खड़ी थे, क्योंकि अंबेड कर ने अपने पूरे career, political career में कभी लेबर का मुद्दा नहीं उठाया, agricultural landless worker का मुद्दा अंबेड करने कभी नहीं उठाया, आप पूरा देख लिए, तहीं इक दो जगा आपको reference निल सकता है थोड़ा मोडा, लेकिन बेसिकली उन्होंने landless labor का land question उठा, और land question आज भी आप देख लिजे, Dalit उत्पीडन का बहुत बड़ा कारण है, इससे में Dalit आबादी का 89% आनन तेल तुम्हें के estimate के मुताबिक वो agrarian या industrial worker है, और उसमें भी बड़ा हिस्सा agrarian worker है, और उसमें भी right since the pre-colonial time, Dalit के operation का अगर कोई coordinates draw किये जाया, तो उसमें सब्सें important coordinate, resources तक उनकी पहुँच का एक सबाल था, Landless में से पराल था, क्योंकि ये भी आप देखते हैं कि जहां Dalit landowner बने, वहाँ वो ruling caste के तोर पे उबरे, for example, आंधरा, South India, जहां पे असथ शूद्र का भेज किया गया, शूद्र जाती है, वो ruling caste के तोर पे उबरी वहाँ पर, तो इसलिए एक बहुत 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 बहरा, क्रिस्टोफ जैफरलोट का आर्गूमेंट ये है, कि अंबेडकर के गांधी के सामने, पुना पैक्स में, सरेंडर का में कारण ये था, कि अंबेडकर की following, जनिस्ती बीच में अगर बाप करें, तो गांधी के मुकाबले कम थी, और ये चीज उस following को win over करने के दरव हिंदू reaction का डर भी हो सकता है, लेकिन definitely ये secondary था, और मुझे लगता है ये ज्यादा convincing argument है, क्योंकि अगर हिंदू reaction का डर होता आंबेडकर को, तो अंबेडकर का भी महार सकते आगया ने करते है, तो हिंदू reaction का डर उस तरीके से main key element है, ये convincing argument से लगता है, जितने historical facts के अगर तो इसलिए फिर अंबेडकर इस चीश से माने, 148 reserve piece से, और 1936 में उन्होंने independent labor party बनाई, ILP, जिसके बारे में बहुत सारे left अंबेडकराइट्स और अंबेडकराइट्स लेफ्स और जो अंबेडकर के political thought and Marxism में कुछ mixture बनाने की कोशिश करते हैं, उनका ये कहना है कि independent labor party इ प्रिवित होते हैं, और वो इस बात को सुनते हैं, तो मुझे लगता है कि वो काफी मजबूती से अपना objection इस बात से जर्व जराते हैं, क्योंकि ILP के प्रोग्रम में और ILP के बनने का Marxism से कोई लेना नहीं नहीं है, सवाल ये था कि अगर आब आप reserve piece पे election बहोगे, तो आ आपको एक broader social appeal की जर्वाजा है, आप सिर्फ जनित लीडर के तौर से आप reserve piece पे election नहीं जीज सकते हो, और इसलिए आपको दूसरा, broadest social, वो क्या मिलेगा, labor, और इसलिए independent labor party बनाएंगे, अगर independent labor party के economic program की बात से रहे, it was completely the program of Fabian, Fabian society का जो program था, बाद में उसको labor party ने भी अपने तरीके से अपनाया उस economic program को, जिसमें ये था कि जो key sectors है और fundamental sectors of economy है, उनको state चलाएगा, land का nationalization होगा, बीमा, bank, railway, इन सब का nationalization होगा, वो state के हाथ में होगा, और ये भी था, कि अमबेट कर property के उसमें पूरा यकीन करते है, कि private property होनी चाहिए और कोई भी state हो है, वो private property करने को depend करने के लिए अगर committed नहीं है, तो it's not a civil state, अमबेट कर कहीं होगा, हर civil state वो private property के protection पे बेसा है, और इसमाम में में Russo, Hobbs, Locke के social contract की चेरिक पे, यहाँ पर भी आप जेख सकते हैं, कि ए continuity है, तो अमबेट कर का, अब इस contradiction को resolve कैसे करें, तो अमबेट कर ने इस contradiction को कि उन्होंने का कि land lodge जो है, तो बड़े प्रिंसली स्केट से राजे राजवारे हैं, उनकी जमीने मुआउजा में कर चेरिक नहीं है, और जो इस तरह की बड़ी industries है, जो key industries है, अगर उनका nationalization करेंगे, तो बदले में इंडस्ट्रिस को government bonds देगे, government bonds मतलब एक तरीके का वा government bonds दिया, जिसके मुताबिक उस factory का जो annual turnover होगा, profit होगा, उस profit का एक certain portion मैं आपको दूँगा, तो basically यहां तो ownership खतम नहीं है, पब्लिक ownership कहने के लिए, लेकिन अगर feudal lords को और राजे रजवारों को प्रिवी पर्ष देने पार, यह भी प्रस्ता अंबेग्टर काता, कि जनीने चीनी जाएंगे, तो उसके बदल में उने मुआवदा जिया जाए, और जो इंडस्रिस का अगर इंडस्ट्री को nationalize किया जागा, तो उने government bonds किया जागा, तो अंबेटकर का economic program, it was not even as radical as French Revolution's economic program, 1789 में French Revolution में land without compensation, land के nationalization, confiscation की बाप किकिना, church के land, बड़े feudal lodge के land, वो पिर नेपोलियन बापिस आगया, जो भी हुआ, लेकिन French Revolution at its purest and ideal best, Rob Speer का, जो Jacobinism का दौर था, reign of terror का दौर, इसमें यही हुआ था, वो एक, जो enlightenment की बूर्जुवा फिलोस्टी, अपने ideal form में Jacobins उसको धूबहू उदारने पे, आम आदा हो गए थे, जबकि बूर्जुव कि भी हमेशा किसी एक individual capitalist के will और wish ने चलेगा, तो उसका hegemen ही खतम हो जाएगा, इसलिए कभी भी capitalist के सेड़ भी, किसी एक capitalist के साथ अपने interest को overlap नहीं करता है, sometimes it takes decisions, which is against the wishes of particular individual capitalist, कि वो capitalist class को represents कर रहा है, किसी एक capitalist को नहीं represent कर रहा है, बहरा, तो IELP बनने का, बनाने का main प्रिटेगरी, for this analysis of Indian social situation, caste is the predominant category, and caste has nothing to do with access to economic resources, caste का economic resources को कोई मतलब नेको, या Ambedkar नेको, अमबेटकर के मताबिक, caste और गलिट के status का इस बाद से कोई रिष्टा नहीं कि लेकिन उन्हों इन्हों इपना को मैं करते हैं। वोले यह एक इक नमीक चीज नहीं है, इसका इक नमीक रिश्ट लेकिन इस बात को सबसे पहले आंबेट करते हैं, यह गल्सी अगर देखी जाए तो अमवेट कर तो आपके जाए तो आपके पर्स्टर और अंबेट करते हैं, वह दूसरी बात कर रहा है, और आयल्पी के प्र वो दो चीब का शिकार है ब्रामन शाहिद और भांडवल शाहिद अधाल अधाल इसलिए वो दूवल एनमी रता है कि इंडियन वर्किंग क्लास की यह दूवल एनमी है और इनसे लड़ना हमारे लिए जरूरी है बहराथ चुकि प्रोग्राम में और अंबेटकर की आइडियो अंबेटकर की लिए यह थोड़ा एक प्रॉब्लमेटक जीए अंबेटकर पूरे जनित लिडरेशन की बात काना से तिर्फ एक टिकट एक मंग जाती के अंटचबल को मिला और एक टिक गुद्राद के अंटचबल जाती के मेंबर को मिला बाकि 146 टिकट की वह है वो महार को और चमहार यह चमहार नहीं, चमहार एक अलग वहां कि दले जाती है, चमहारों ने अंबेटकर के खिलाब एक्टिव प्रोपगेंडा किया, कि यह गलत है, और बाकैदा अबोद किया अंबेटकर को, बहरा है, दो सीफ अंबेटकर प्रोविंशियल असेंबली में जीते, जो क लेकिन बॉंबे प्रोविंस पे एक सीफ जीती, लोग सबाती है, इस इलेक्टोरल डिबैकल के बाद अंबेटकर, मतलब एक तरी किसे अपने आपको विड्रॉ करते हैं, और यह जो ब्रॉडर सोशल अपील वाले लीडर की छवी थी, इससे वापिस वो अपने आपको एक दलिप लीडर की छवी पे लेगा और 1942 में जो है, वो FTS बनाते हैं, शेडूल कास्ट पेडरेशन, शेडूल कास्ट पेडरेशन की तरफ से वो 1944 में जो है, वो क्रिप्स मिशन के सामने अपना प्रपोजल रखते हैं, जिसों तीन डिमांड करते हैं, एक वो डिमांड करते ह से रेप्रिजेंटेशन, यानि की रिजर्वेशन पर दलिच पने अग्डिक्यूटेशन, और तीसरी बांग जो करते हैं, वो थोड़ा इंट्रेसिन डिमांड की, कि सेपरेट विलिजेट पर दलिच, स्टेफ जब बना 1944 में, और इसके लिए वो एक ब्रिटिश कलोनियल ऑ ब्रिटिश अब जाएंगे, क्रिप्स मिशन वगरा का आने का हो गया है, तो वो करते हैं कि ब्रिटिश जाने से पहले, जलिच को अगर फ्पोसिबली भी अपने उससे इविक्ष करके लार्ज स्केल माईग्रेशन कराया जाएं, एक्जोड़क कराया जाएं, और जलिच व परेशन की बाती है इस तमय सक क्योंकि अम्बेट कर डेस्परेट हो रहे हैं और इस तरह का एक चार्टर वो पेश कर रहे थे जो कि ब्रिटिश कलोनियल स्टेट भी जाता था प्रैक्टिकल नहीं तो पहले ही डिस्पर इस ते जितने सोशल कॉमंस पर जितने उसको उनका हथ था वहां से उजार के उनको ले जाए जाए तो वह यह सोचिंगे लिए वहां उजार के पता नहीं क्या मिलेगा अभी जो है वो भी कहीं हां से नगा जाए तो इसलिए इतने बड़े क्रिमाने पड़े कोई अगर स्टेट-डृवन मैइग्रेशन पर अगर जाए गाद तो ऐक सट्रै कोई जैनुपाइट से मेरा ऌंदेट बैद τι गोईंधर सब्सक्रां शुण क्रिप्स मिशन को वो यहीं दो तो क्रिप्स मिशन को इस प्रपोजल के बाद से F.P.F. इलेक्षन लगता है एलेक्षन में फिर बुरी तरीके ते हारता है F.P.F. 1945-1946 के बाद अम्बेटकर एक तरीके से साइड लाइन हो जाते है काफिके से डिप्रेशन उसमें ते उस वक्त एक तरीके से अम्बेटकर को वापिस में स्ट्रीम में लाने का काम इन ही लोगों निकें Congress और मुस्लिम लीग जब Constituent Assembly तो Congress के लोगों ने सपोर्ट निके तो Bengal से Muslim League ने उन्हें Constituent Assembly में आजादी के पहले बने सी Constituent Assembly इसमें भेजा आजादी के बाद मुस्लिम लीग पाकिस्तान बन गया उदर चले गया तो उसका Congress में तुरत अपनी एक सीच खाली कर आई और उस सीथ में अम्बेटकर को को आप्स करने है और वो Constituent Assembly में मेंबर के तौर के तौर के आए Congress supported member के तौर के तौर के आए और इसलिए कई लोगे भी कहते हैं और उसमें Congress की बहुत कर्शन सा किये अम्बेटकर ने मतला अगर आप उनका October 1946 का Constituent Assembly में भाशर पढ़े ये 26 November 1947 में Constituent Assembly में अम्बेटकर पढ़े तो Congress को जूलोजाइज करना है लगबद लगद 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 एक प्रशस्ती पत्र पढ़ना है कॉंग्रेस के लिए कि कॉंग्रेस ने इतना दिया और यह इस बात को समझा और इस सीच को यह किया मैं Congress को शुप्रियादा करना चाहूंगा वगए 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 इन्हीं अम्बेटकर ने अभी 7-8 साल पहले अब आप सोचेंगे कि अम्बेटकर पाला बदल गए और आप अगर प्रेग्मिटिक पॉलिटिक्स को समझेंगे तो आप अम्बेट करके इसकी को सही तरीकते इंटरप्रेट कर पाएंगे वरना बात इंटेंशन पर जाते है और पॉलिटिकल साइंटिस्ट इंटेंशन वे बात नहीं करते हैं वो इमांदार था कि बेइमांदार था कि बेइ तो यह भी दिखाना पड़ेगा कि अम्बेटकर ने कहीं कुछ लेन देन के यह कुछ पर लिया, इसलिए अम्बेटकर का जाती के उन्मूलन के प्रसी कमिट्मेंट था, उस्पे कोई संदेर नहीं, उस्पे वो अडिक थे, लेकिन वो प्रैग्मेटिस्ट पॉलिटिक्स थे, और प्रैग्मेटिस्ट पॉलिटिशन होने के नाते, उन्होंने यह शिफ्ट करते में दराते हैं, और आप उनके अगली स्ट्रेटजी थी, इलेक्टोरल स्ट्रेटजी के फेल करने के बाद, वरकिंग विद दरूलर, कोलाबरेटिंग विद दरूलर, जो कि जो भी रूल म में रहा, इस्टेट में रहा, अम्बेटकर ने उसके साथ कोलाबरेट किया, महार साथ की अग्रह भी एक कॉंप्रमाइज में खतम हुआ था, पहली बार जब नियंद चोड़ा वहां कर चाफदार कलाब कर तो उसके बाद इस सवयनों ने मारभ पीटी की दलितों के साथ, उसके बाद दुबारा अम्बेटकर ने फिर और्गनाईज करना शुरू किया दलितों, उसके बाद ब्राम्मनों ने वहां का जो, क्या था, मैजिस्ट्रेट के यहां कुछ अर्धी वर्धी और मैजिस्ट्रेट में अम्बेटकर को बुलाया और बोला कि यह होना नहीं चा तो अम्बेटकर ने सुरत उसको एक सिंबॉलिक एक्स पे खतम कर दिया, मनुस्मृती के दहन पर, चाबदार सलाब के दुबारा वो नियम तोड़ा नहीं तो इस तेट के खिलाब कभी सीधे-सीधे अम्बेटकर कांफरेंटेशनल स्ट्रेंड ने नाइंटीन फोर्टी व गाया है उसे पतर उनों नियमन अम्बेटकर का तेंट्र न रहे है। इस परानने कुछ प्रोग्रेसिव काम किये, उन्हों ने ट्रेड उनियम अमेंडमेंडमेंट्स बिल एक्पास करवाया, जिसके मताबिक हर तैक्ट्री ओनर के लिए बाध़िता कर जिए लिए बात्ध प्रवेशन दलिट के लिए उस समय एक दन एक प्रोग्रेसिव दिमांड थी, उसको इंशोर किया कि एक्जिक्यूटिव ब्रॉक्रेसी में मिलेगी, फिसरी चीज उन्होंने लंडन के जो टेक्निकल कॉलेजे थे, वहाँ पे दलिट स्टूडिन्स के लिए सीट रिजर्व कर लेकिन अम्बेटकर बहुत सारी कीजियों पे चुब भी रहे, जैसे कि उसी समय जेनरल स्ट्राइज चल लहीं की वर्कर की और मेंबर ऑफ लेबर से, उसके पक्ष में अम्बेटकर कभी हुए, उसके पक्ष में अम्बेटकर ने कभी ए भी बात नहीं बोली, और अपनी आर्मी अपनी जनता के खिलाब, पुलिस तो इस लाइक कॉमन ब्लेस का कहीं भी किजी को उठा लेना, सब पर मार देना, या वो तो सम्मिधान एक हवलडार अपनी जेब मेरे के गूलता लेना, तो वो तो कोई बात नहीं है, लेकिन सिहना तक को इस्तिमार किया गय वाइलन इस तरह के खिलागी, या वाइलन इस लिए गिजय की जाय वाइलन दिए, कोई बी चीज्बिया फ्रॉम बिलोगारे की जाय ये क्या नहीं हुए, कि ती सेट करेगा, उस चीज को स्टेट क्योंकि मोस्ट्रेश द्कुन जाएब उसके बाद फिर ये कोलाइबरेश तो पहली बात तो इसी चीज़ पर stand लिया जाना चाहिए वैसे तो, कि एक सम्विधान सभा जो उनिवर्सल फ्रेंचाइज पर चुनी ही नहीं गई है, उनिवर्सल फ्रेंचाइज तो फास्ट जेनरल इलेक्शन में लागुआ ना 1952 में, उस समय सक उनिवर्सल कि अभी मैं Constituent Assembly में जाके दलिट के लिए क्या कर सकता हूँ, क्या चीज़ें जीत सकता हूँ, इस वज़य से हो गय से, लेकिन democratic principle के पहमाने पर देखा जाए, तो पहले तो आप इसी को एक्स्पोज करेंगे कि पहले आप उनिवर्सल फ्रेंचाइज तो दो, और तब Constituent Assembly सकते हैं कि सम्विधान का ड्राफ्ट पहने तयार हो गया था, बहुत लोग जानते होंगे, ड्राफ्ट को पाद में अंबेटकर ने सिर्फ कुछ एक दो जगाहों पे एडिटिंग वो Government of India Act 1935 का जो था, उसके 395 Act में से 200 से ज्यादा एक्ट जियों कितियों सम्विधान में किये गये थे और उसका ड्राफ्ट पैयार करने का काम दो ब्यूरोक्राइट्स में से किया था, बियन राउ और SN मुखर्जी, अंबेटकर ने अपना डेक उनके प्रती एक्स्प्रेस किया है, कॉंस्टिवेंच असे मुखर्जी और बियन राफ्ट पैयार किया, मैंने इसक कि और Disturbed Area Act, वो भी उसी वक्त बना था, वो भी Constitution में मतलब कोई उसकी प्रती सेजगार्ड नहीं लगाया गया, जो IPC और CRPC कलोनियल पीरियेट की थी, उसको जियों कत्यों लिया गया, तो यह सारी चीजें तो Constitution में बोला जाना सिए था, अगर एक Truly Democrat प्रती होगा तो वो पहला जेस्की होँगा, जो इस्तमधान को जनाएगा, लेकिन उन्होंने भारत के जलिक और वर्किंग क्लास को नहीं कहा कि सम्मिघार गया, उन्होंने भारत के वर्किंग क्लास को और जलिक को Constituent Assembly में ये कहा कि Always be a law-abiding citizen, और ये revolution या radical movement की बात ये करना बेकार है, क्योंक पहला जेस्ट को परिवर्किंग करने का लॉजिक था जिसकी वजय से अंबेट करने हमेशा intellectuals के रोल पर बहुत जोड़ गिया है, अगर आप annulation of caste पढ़े, state and minorities पढ़े, जलगाओं और depressed classes conference में उन्होंका भाशाण देखे तो वह कहारे है कि intellectuals का बहुत रोल है, बाद में towards the end of his life पो Dalit intellectuals के परती अपना, वो disappoint हो रहा है और वो बोल लाएक है कि यह जो निचे से उतके अब intellectual intelligentsia के पार्ट बन गया है, वो अब हमारी बात नी कर रहा है, वो अब Dalits की बात नी कर रहा है, वो system के पार्ट बन गया है समिधान पराने में कि बहुत बारे compromises हुगा और उन compromises को भी अंबेड करके pragmatist जो politics थी, जो pragmatist philosophy थी, उसके strand point दे आप समझ सकते हैं, वरना फिर आप यह कैसे बताएंगे कि अंबेड करने बाद में उसको इसको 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 इसक क्योंकि revolution के उनका बहुता है, reform, basically liberal reformist clause हुग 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 कामलीज का कारण ये बता है कि मैं लेबर बिल स्क्रीच आता था, वो लेबर बिल स्क्रीट मुझे नहीं दी जा रही है, इसलिए मैं इससे अभगा किता, फिर उन्होंने मंत्रीपत से इसकी बाद दिया, लेकिन में गार ने किया भी था, हिंदू को अब बिल को बॉटर अबमतल है अब घना पो ये हे तो आप ही अपने आप को एक हिंदू री ऊफ़ांगा आढना माना ही ये, वरना आया आग आप अको हिंदू नहीं मानते है तो इसके क्या फरक पड़ता है की हिंदू परस्नलॉअ, जो मुसलिम परस्नलॉअ, आप तो दोनों के खिलाफ Conversion की सब्सक्ते पहले बात की थी आप वेटर में 1927 में जर्गा व डिप्रेस्ट क्लासे कॉंटेंस में जिसमें उन्होंने पहली बार गोला था कि हिंदू धर्म पूरा जो स्टेक्मेंट था कि पहले इन हिंदू धर्म की कोशिश करेंगे और अगर हिंदू धर्म में रिफॉ अगर हमों लेकर में हिंदू मरूग नहीं और 1936 में पहली बार को अपने प्रेफर्ड रिलिजिन की बाद करते हैं नॉट कुछ इसम पर्स्ट प्रेफर्ड रिलिजिन था सिख्यजम की वह बाद करते हैं और सिख्यजम को study करने के अपने 13 फॉलोवर को अमिर सर बेचते है जो सिख्यजम पढ़ें और उनके इस बाद के बाद कुछ और इसलाम, कुछ और सिख्यजम में आपने आप करते हैं तो उसकी वज़े से हिंदूस ने काफी डर के concessions की तो अम्बेटकर को यह बाद क्लिक की कि यह strategy it works तो उसके बाद पर अम्बेटकर ने इस बाद को खु तो लंडन बे यह पूछने के लिए कि अगर दलिट सिख्यजम में convert होते हैं तो सिख्यजम को as a minority जो privilege मिलेगा, क्या दलिट सिख्यजम के हथदार होंगे तो बिट शक पिखान नहीं होगे, सिर्फ जट सिख्यों होगे, फिर वो बापिस आए तो मास्कर तारा सिंग जो सम सिख्यों के लिए कि हम नहीं चाहते हैं कि आप convert हो और हम आपको नहीं convert होने लेंगे, क्योंकि अगर सारे दलिट सिख्यजम में convert होंगे, तो हम ही सिख्यजम में minority हो जाएगी, और in the course of time, leadership की दलिट सिख्यों के हाथ में transfer हो जाएगी, इसलिए उन्होंने इंकार कर दिया, उसके बाद कुछ क्यों सिख्यों में convert हो गया है तो उन्होंने अमबेटकर को बताया कि जितनी atrocities ब्रामनों ने उनके उपर किये, उससे जादा atrocities जट पेजन्ट सिख्यों ने की उनके उपर, इसलिए यहाँ पर कोई पाइदा नहीं आनेगा, तो महा से फिर अमबेटकर 19 1937 से लिएक है, 1956, अचा एक और चीज़, 1936 में वो सिख्यों को क्यों अप्रोच करते हैं, इसके सुझाओ पर, गोलवलकर के गुरु मुंझे के सुझाओ पर, मुंझे से उनकी मुलाकात होती है, 1935 या 36 में, जिसमें की मुंझे यह बोलते हैं, कि आप सिख्यों में जाए लेकिन आप हिंदू सिविलाइजेशन के भीतर रहे हैं, फिर अप मेटकर ने कहा, कि हम हिंदू सिविलाइजेशन के तकी हमारा एक डेट है, कर्ज है, और इस कर्ज के लिए मैं जनितों को यह कहूंगा, कि वो सिख्यों में कर्णों, इसने हम सुझे हिंदू रेलिजिन को चोड़ेंगे हिंदू सिविलाइजेशन को ने, बहुत पॉब्लम जी, मतलब, वैसे देखा हैं तो, और इसलिए कोई कारण यह बेकारण नहीं है, कि RSS 1925 से आज कही बार मेटकर को अप्रोप्रियेट करने की कोशिश्ची और कहीं-कहीं हो पार्शली सक्सेस्फूर हो, ल पाकिस्तान के वियोधी थे पाकिस्तान के वियोधी थे पाकिस्तान के वियोधी नहीं थे, लेकिन एक चीच उन से जब पूछी गे कि आपने इसलाम को कभी करमर्जन के लिए कंसिदर क्यों नहीं किया, Christianity को किया, Sikhism को किया, ultimately Buddhism had converted to it, तो उन्होंने बात भुना कि इसलाम को इसलाम में Indian civilization का पार्ट नहीं होता है, लेकिन उन्हीं के हिसाब से Hinduism भी तो बहार का रहाता है, Hindu invasion होता है, Hinduism भी Indian continent, Indian civilization का पार्ट नहीं होता है, तो बहुत contradictions अगर आप गौर से देखें तो, तो आंको में 37 से के तो 50 से कंवेटकर, Conversion के बारे में कोड़ी बात नहीं करते और फिर, यहीं कागाने की 36 में उने बोला तक Convert होंगे, लेकि 56 में Convert होंगे, क्योंकि अगर आप annihilation of caste पढ़ें, तो नहीं के मेरा प्रयास ही होगा कि ब्राह्मिन को convince करें कि वो caste system को छोड़ें, क्योंकि अगर वो caste system endogamy को छोड़ेंगे, तो फिर caste system दूर होता है, तो प जबरभस परदापषण किया, Reduce of, क्या था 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 हो, Hinduism, और फिलऊपी अर फिलोस्पी अर फिलोस्पी अर एक और था, नाम एक और किताब भी जितना बढ़िया एक्सपोजें को कि अम्रेट ने जीवत का एक अच्छा खासा थाइम हो वो वेदों, पुरानों और ब्राह मुला हिंदु धर्म के सारे स्क्रिप्चर्स का और रामर संगिताओं का तो उनके पास पूर नॉलेश्ट जी जिसने हो हिंदु इडियोटिक रिश्विलिज्म कार्म कान्य, अंद विश्वास, कुपमन रूपता यह जो धोस्लापन्द है इसका उनका बढ़िया घ्रटी किय जी जवाणिकर, it pains me to see the youth of country turning away from religion. I believe that there should be a religion in the society because religion has been the base of all civil governments in the history of humanity. इसलिये religion का गूँना चीँ. और इसलिये sexualism की भार्टीय परिःषा, Santa Vranda के चुपूले से ज्यादा मजयरा है. क्योंकि सब्सक्राइब की असली बढ़ाता है, वो complete separation of state from religion. Religion उनको completely personal issue बनाया जाना, वो completely political और social life में religion का कोई हो नहीं बढ़ा जाना. जिसको lie-side French revolution में, lie-side के जो concepts रहा, political side के इसमों नहीं पॉते हो. तो यह था, लेकिन यहां सर्व धर्व संभाव, सारे धर्व एक बराबर हैं, यानि कि सरकार सारे धर्वों का बराबर कमींगी के साथ इस्तमाल कर सकती है, जनता को बढ़ाते हैं. जो रहूर संतियान ने कहा था, कि किस बेवकूफ ने कहा है, मज़र नहीं सिखाता, आपस में बैर करना, मज़री तो सिखाता है, आपस में बैर करना, भाई को हैं सिखाता, भाई का कूर करना. तो, ठीक ही बात है, इसे बात है किसी के पष्टन उस पर बोने रहेजें, आपकी आस्थाओं का मैं सम्मान कराएं, आप दी मिरी आस्था का सम्मान कारेगी, मतल कि ननी कोई आस्था ना होने का सम्मान करेगी। यह एक तोचने बड़ी बात है. तो इसलिए अंत में जो मैं कहना चाहूँगा वो यह है कि यह जो प्राइमेंटिस्क पॉलिटिक्स और फिलोसफी जिसको अंवेंटर ने इसमें लागू किया पूरी तरीके से अपने पॉलिटिकल रागू इसके लिमिटेशन सामने थे. अपने आखरी पत्र में दादा साहिब गाइकवार जो क्यूंके एक तरीके से आपके से उत्रा पॉलिटिकाई कहता है। उन्होंने आर्कियाई बनाने का निर्ना हो गया है। लेकिन आर्कियाई उनके लाइटाइम में बना दी उसके बाद बना। तो उन्होंने पत्र में खाता है कि अगर यह एक्स्पेरिमेंट फिल करता है, then join the Communists. तो बहुत लोगोंने का है कि क्रेशने सितकारे ने समा किया नहीं हुआ, IRP किया नहीं हुआ, SCF किया नहीं हुआ, RPI किया नहीं हुआ, अब यह नहीं होता है तो Communist को जाज करता है। not with Communist convictions, just as a part of instrumentalist experiment. इसके अमेकर कोज इस पे अमेरिकर नहीं जो गुद्दाय मार्क्स किताब लिखिया, उनका ये दावत हा कि उन्होंने भारत के Communist को से जाला मार्क्सितन कराया, लेकिन सच बात ही है कि उन्होंने मार्क्सितन की ओरिजिनल राइटिंग कोई डरेंग नहीं ह कि अभी कुछ समय तो रहे है तो आजे गंटा में बसमें घ्रावा हुआ है, ताकि इंटरेक्शन भी होपा है, ताकि मां आगे अगे किसी काई सवाल हो है, उन्होंने महीं नहीं नहीं लिखाए कि बुध्दा एं मार्क्स को लिखाए कि बुध्दिदम को समयनने के लिए म साथ साल कारे já सबया सहो है, मार्क्स को लिखो है जया करने से काम ने चलेगा, इस लिए की जानी चाहिए ताकि वनमे अढ़ है。 किताब इंट्रेस्टिं किताब है, अगर कोई, even as a social scientist, leaving apart political convictions, कोई अगर पढ़ना था है, तो इंट्रेस्टिं किताब, वीग बूल है, मतलब उतनों कहते है कि हमारा problem Marxism की इस प्रिंस्पुल से है, कि वो वाइलन दोगाता है, ये भी Marxism नहीं कहता है, Marxism ये कहता है कि वाइलन्स हमारे wish और will का issue देना, जिस तरीके से नए बच्चे के जन्द में धाय कि ए भुल का, midwise के एक पूबिगा होती है, history में force का रोल होता है, Force के रोल होने का मतलब यह नहीं कि हम खून के प्यासे होते हैं, कि हम में खून बहाना ही यह तभी हम रहा है। ऐसा कुछ बाक्सीजरत कहीं मांगस की किसी राइटिंग में हैं, एंगल्स, लेंगल्स, किसी राइटिंग में लिए है। उन्हें यह का रोल of force होता है, जिसको कहते है कि violence or fact of violence, यह होता है, जिसका मतलब यह है कि आप अपने शक्ति का भायर रिखाते हैं, भी ruling class से सब्टा चीन सकते हैं, जो कि Russian Revolution में खून काम आता है। October में स्क्राओनिम और देविंटर वैलस, October 1970, उसमें तो खून भाई किता है, उसके बाद चार साल जो 14 देशों की घहराबंदी थी और जो civil war चला, खून खराबा उसमें होगा। तो इसलिए, ऐसा कुछ fetish नहीं है मार्क्सिस्तों का, कि violence करेंगे तो बड़ा मल आएगा। ऐसा उपना तो कई लिखने में आपको भी जागा ना किसी speech में मिले कोच लिए। यह भारत में कम्निस्तों नहीं किया। जब यहां तक्सर movement प्यादा हुआ तो चारुप जिंदार नहीं यहां तक करणा दिया कि जिसके हाथ शेत्रों के खूंग सेगा रहे हों वो कम्निस्तों। यह कम्निस्तों नहीं एक terrorism, यह एक revolutionary terrorism। मतलब इस तरह की चीजे अब भारत के कम्निस्तों ने क्या किया उसके अगर Marxism को judge किया जागा तो बहाँ भारत के कम्निस्तों ने क्या किया उसके अनाहरत के साइंस को या Marxist theory को judge रहे हों। बहारत, आखरी में मैं यही कहना चाहुँगा कि अम्बेटकर के एक critical analysis भी definitely जरूरत है, अम्बेटकर को जिस तरी किसे sanctify कर दिया गया है, इस मतल़ जो कोई idol का बना गया गया है, यह मुझे लगता इसका खिलाब अम्बेटकर भी कुछ है, अम्बेटकर जिसको अपना गुरु मांन ते बुद्धा, उनों ने बोला था, बुद्ध ने बोला था, किसी बात को से फिसलियर नहीं कोई लो कि तुम्हारा शिक्षक या तुम्हारा अग्रेज, तुमसे यह कहता है, हर बात को पहले तर्ग की कसरोटी पे परको, और तर्ग की कसरोटी पे जो आख खरी हुदे, उसे मानो बाती बिकार, तो बुद्ध की उसी बात पे, को मुझे लगता अमेटकर के पुरी प्रिटिकल लेगसी पे भी लागु किया जाना था, और उनके कॉंटिजूशन और उनके लिबिटेशन, दोनों को सम्झा जाना नहीं चाहिए, स्टेट के बारे में उनका खयाल, वाइल्स के बारे में उनका खयाल — from below change के बारे में रूपका है यह सारे क्यावात के बारे में क्रिटिकली सोचेंगे तो ही दनित लिबरेशन मुव्मेंट भी आ लिगा और कोई militant anti-caste movement भी आ लिगा आज कोई militant anti-caste movement मैं anti-caste से इसी बोटन है कि anti-caste movement और दनित movement में फ़र्ख दनित movement का मतलब यह है कि हो कि वो जो pathology oppressed की बात रंस्वान ने की तरह है उस्पीडित की करा आपको उस्पीडित ही समझेगा यह logic गर्णत है और अरत के दर्द को औरत ही समझेगा घोड़े के दर्द को फिर गोड़ा ही समझेगा मैं यह कौन सा logic है यह बात सच है कि उस्पीडित ही अपने दर्द के इसा कहीं चीज़ होती है apathy, impathy, sympathy, sympathy बहुत हरी चीज़ होती है और एक और चीज़ मभूलाँ apathy, sympathy, empathy यह जो चीज़ होती है यह जो चीज़ होती है sympathy रखने का तो revolutionary, radical perspective से कोई सवाल नहीं है यह इंपैख्री कोई भी रख सकता है उस cause के साथ और यह कहना कि दरित मुक्ति सिर्फ दरितों का काम है यह दरित मुक्ति के दर्वादे हमेशा के लिए बंद करें करता हुए दरित मुक्ति हर उस इंसान का काम है जो इंसान कास्ट की घटिया, घिनावनी, बर्बुदार, सर जुकी परिएटा से तहे दिल सिर्फ शिदत से नफरत करता है और इससे लडने के लिए कमांदा रखता है, इच्छा रखता है, दिल रखता है, ऐसे हर लिए और इसके militant anti-cast movement का मत्तब दलित movement से लगें, और आज का टास्क यह है कि militant anti-cast movement रखता है इसके बिना न तो revolution हो सकता है, कोई यह सुची कि revolution हो जाएगा फिर हम caste system चीख करेंगे यह भी बेवकुफी में, revolution हो ही नहीं पाएगा अगर आजी से militant anti-cast struggles नहीं हो जाता है जब तक working class की caste पर बटाओ इसको आज से बीच से, caste के खिलास militant propaganda और militant anti-cast organization जो संगी गुंदों का सड़क पे भी जवाब दलाता है जब तक ऐसे anti-cast